Is brought to you by KuKu FM. Download the app now.
Kitabwala के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। Kitabwala जिसमें हम अलग अलग किताबों को पढ़ते हैं, फिर उनके लेखक या लेखिकाओं से ये आग्रह करते हैं कि वो Lallantop के स्टूडियो में आएँ और तफसील से जिस व्यक्ति के बारे में, घटना के बारे में, विचार के बारे में लिखा गया है, बात करें। Kitabwala में आज की किताब है HEMVATI NANDAN BAHUGUNA, भारतीय जनचेतना के संवाहक। इसे लिखा है बहुगुणा जी की बेटी प्रोफेसर rita bahuguna joshi और डॉक्टर राम नरेश त्रिपाठी ने। वाणी प्रकाशन से ये बायोग्राफी आई है और अमेज़ॉन पे और तमाम ई कॉमर्स की साइट्स पे ये बुकिंग के लिए उपलब्ध भी है। हेमवी HEMVATI NANDAN BAHUGUNA का बड़ा दिलचस्प और बड़ा एक पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में दखल रहा है और बिल्कुल शुरुआती अगर किसी को एक पंक्ति में परिचय बताना हो तो आप कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। देश के सबसे सूबे, बड़े सूबे का मुख्यमंत्री होना अपने आप में एक बड़ा राजनीतिक परिचय होता है। केंद्र में कई अहम मंत्रालयों में रहे। HEMVATI NANDAN BAHUGUNA का एक परिचय ये है कि जब प्रधानमंत्री समेत पूरी सत्ता उनके खिलाफ खड़ी थी तब भी वो गढ़वाल से चुनाव जीत कर आए। ये एक बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव है। HEMVATI NANDAN BAHUGUNA का एक परिचय ये है कि बाबू जगजीवन राम और उन सबने जब इमरजेंसी के बाद के दौर में रीअलाइनमेंट हुआ तो मुखालफत की इंदिरा गांधी की रिजीम की। HEMVATI NANDAN BAHUGUNA का एक परिचय ये दिया जाता है कि उन्नीस सौ चौरासी में उन्हीं को हराकर अमिताभ बच्चन लोकसभा में पहुंचे थे। तो ऐसे कई परिचय हैं। एक परिचय ये भी है कि उनके बेटे और बेटी दोनों ही राजनीति में आए। एक उत्तराखंड के मुख्यमंत्री रहे, दूसरी राज्य सरकार में मंत्री रहीं और फिल वक्त सांसद हैं। rita bahuguna जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
The Lallantop के Kitabwala की हुई है KuKu Fm के साथ साझेदारी। यहाँ आप सुन सकते हैं बहुत सी ऑडियो बुक्स। Lallantop के दर्शकों के लिए खास ऑफर, प्रोमो कोड LT50 का कीजिए इस्तेमाल और पाइए KuKu Fm के Premium सब्सक्रिप्शंस पर छूट।
आ, सबसे पहले तो मैं एक पाठक के तौर पे आपको ये शुक्रिया कह दूं, मैं राजनीति का विद्यार्थी हूं। मुझे ये लगता है कि हमारे राजनेताओं पे खूब सारी बायोग्राफीज क्रिटिकली भी, नॉन क्रिटिकली भी, जैसे भी लिखी जाएं, उनके सारे डॉक्यूमेंट सब कुछ आ, सामने आने चाहिए ताकि जिन लोगों की दिलचस्पी वो पढ़ सकें। आप लोग कब से इस किताब की तैयारी कर रहे थे?
देखिए, मेरे पिताजी का जो जो मटेरियल था, स्टडी मटेरियल, बहुत स्कैटर्ड था, बहुत बिखरा हुआ था, कभी कोई संजो के रखा नहीं गया जैसे अक्सर लोग रखते हैं।
हम्म, जी।
तो मैंने ही जब, क्योंकि मैं खुद भी इतिहास की प्रोफेसर हूँ, और मैं पढ़ाती थी उसमें यूनिवर्सिटी में, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में।
इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में।
तो मैंने उनकी मृत्यु के बाद धीरे धीरे उनके लोगों के इंटरव्यूज़ लेने शुरू किए, मैंने उनके लेटर्स को स्कैन करना शुरू किया, उनकी जो कॉरेस्पॉन्डेंस थी नेताओं के साथ उसको, उनके उनके स्पीचेस विधानसभा में, लोकसभा में सारी पढ़ी।
हम्म।
तो उनके सारे एक कई राजनीतिक दलों के अध्यक्ष भी रहे, तो उनके सारे मैनिफेस्टोज़ को, उनके सारे बुलेटिन्स को, सब कुछ एकत्रित करके फिर मैंने और परिवार से इनपुट्स जो मुझको मिले वो सौ जो मैंने खुद मैं प्रत्यक्षदर्शी भी बहुत सारे घटनाओं की हूँ, इन सबको संजो जो कि उन्नीस सौ तिरानवे पंचानवे में मैंने शुरू धीरे धीरे किया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इसकी फर्स्ट एडिशन हमने उन्नीस सौ एक बहुत ही पेरिफेरल सी किताब nineteen ninety seven ninety eight में हमने निकाली थी।
ओके।
पर फिर मैंने देखा कि बहुत इनकम्प्लीट सा है, तो मैंने उसको बहुत ही मतलब कह सकते हैं कि हिंदी में था वो, तो उसको हमने एडिट किया और बहुत मेजर एडिशन के साथ और उसको अंग्रेज़ी अनुवाद के साथ अब हम उसको बाज़ार में लाने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
इसका विमोचन आदरणीय उपराष्ट्रपति जी वेंकैया नायडू जी चार तारीख को अपने उपराष्ट्रपति भवन से करेंगे, चार मई।
चार मई को। अच्छा, इससे पहले कि मैं इस किताब के कंटेंट पे बात करूं, लेखक rita bahuguna joshi के ऊपर यह दबाव रहता है कि अच्छा अभी मैं भाजपा में हूं या जैसे पहले कांग्रेस में थी, तो क्या लिखें क्या छोड़ें, क्योंकि ये दुविधा तो रहती होगी, इसमें कटु आलोचना है कई नेताओं की।
मैंने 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 एक बात की है, मैंने एक बात किया थी कि मैंने जो यथार्थ जो मैंने देखा, मैं पॉलिटिक्स में नहीं थी, तो मेरी जो पर स्टडीज़ इवेंट्स की मैं करती थी। मैंने ये किताब लिखनी शुरू कर दी जब मैं कांग्रेस में थी, और आप इसमें देख रहे होंगे, आप पढ़ेंगे तो मेरा ज़्यादातर काम तो उसी वक्त का है जब मैं कांग्रेस में थी।
जी, पढ़ा पूरा। हम्म।
तो ये किताब मतलब जो उसका फॉर्मेट है, जो मेन कंटेंट है, वो तो तभी का है।
हम्म।
मैंने मन बना लिया था कि मैं उनके साथ नाइंसाफ़ी नहीं करूँगी। जो मेरे पिताजी का व्यक्तित्व था, जो उनकी आस्थाएं थी, जो उनके संकल्प थे, उनको मैं उस तरह से समक्ष अवश्य रखूंगी। जो कमियां थी उनका भी मैंने कहीं कि उस पर भी आ, मैंने प्रकाश डाला है। बहुत अधीर थे,
हम्म। Man in hurry.
He was a man in a hurry, और अधीर वर्ड थोड़ा भारी से बढ़कर है।
हाँ।
और एक बात हम लोगों ने पहाड़ियों में ना बड़ी गलत है, जो उत्तराखंड के पहाड़ के लोग हैं हम लोग बहुत स्वाभिमानी हैं, और अगर जरा भी कुछ तिनक सी भी गड़बड़ी होती है तो बहुत बड़े बड़े डिसीजंस ले लेते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे उन्नीस सौ अस्सी का उनका डिसीजन, उस डिसीजन से हम हम परिवार वाले सहमत नहीं थे और, और परिवार से कभी राय भी नहीं।
जी। कांग्रेस छोड़, कांग्रेस छोड़ना और सांसदी से इस्तीफा देना।
हाँ, जो आकर और फिर तत्काल छोड़ा, नहीं वो तो ठीक था, छोड़ा तो इस्तीफा दिया, we are proud of that.
हम्म।
लेकिन उस समय तो हम लोगों को लगता था कि थोड़ा जल्दबाजी हुई। जिससे मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ा रही थी, I was वेरी सीनियर पर्सन भाई, I am born 1950, अभी तो I am a big age.
क्या करती थी आप तब उन्नीस सौ अस्सी के? अच्छा। Okay,
So I was I was very well. भाई उन्नीस सौ इकहत्तर से तो अपने पिता के चुनाव का मुख्य संचालन मैं ही करती थी, मुख्य उनका जो कार्यालय था उसको मैं ही हैंडल करती थी, मैं ही संभालती थी उसको।
अच्छा, हम्म,
तो हम लोगों की ग्रूमिंग पॉलिटिकल तो नहीं हुई है, लेकिन पॉलिटिकल गलियारों को बहुत देखा है और समझा है।
हम्म, अच्छा, आप जी जी,
किसी राजनीतिक दल में नहीं थी मैं, उनके भी दल में नहीं थी, कभी हम लोग सदस्य नहीं बने, अपने अपने प्रोफेशंस में रहे।
उन्होंने तो जो आपने लिखा है कि बिल्कुल आखिरी दिनों में क्वीनलैंड अस्पताल के दौरान जो अपनी वो वसीयत नुमा ऐलान करते हैं, तो उसमें कि हाँ जी बताइए कुछ उसके बारे में।
हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग वसीयत थी। उन्होंने यही कहा कि आ, मैं कभी नहीं चाहूँगा कि मेरे बच्चे राजनीति में आएँ, क्योंकि बड़ा कठिन क्षेत्र है, पर मैं जानता हूँ कि आप लोग आएंगे ज़रूर।
अच्छा,
हाँ, आएंगे ज़रूर, लेकिन जब आए तो एक बात,
ये वकील साहब के लिए शोर थे या शिक्षक साहब के लिए?
वो तो ये हमेशा ये कहते थे कि लोग सोचते हैं कि मैं बेटे के कहने से काम करता हूँ, लोग जानते ही नहीं कि मैं बेटी की बात सबसे ज़्यादा सुनता हूँ।
अच्छा,
तो you know that patriarchal mindset के खिलाफ थे वो।
हम्म
तो उन्होंने यही कहा कि मैं भाई मैं तो नहीं चाहूँगा आप आए, पर अगर आप आना चाहेंगे और आएंगे तो मेरे संघर्ष मेरे साथ है, मेरी जो विरोध है वो मेरे साथ गए। आप लोग करेंगे राजनीति तो अपने मन से, अपनी इच्छाओं से और दूरदर्शी दृष्टि लेकर आप करिएगा अगर राजनीति में कभी आए तो।
हम्म आपने एक शब्द इस्तेमाल किया जवाब देते हुए कि पैट्रियार्कल माइंडसेट नहीं था, और जैसे ही आपने ये बोला तो मेरे जहन में जो नाम कौन था वो आपकी माँ का है, कमला बहुगुणा जी का। कांग्रेस की पदाधिकारी रही, सांसद भी रही। तो माता-पिता दोनों का राजनीतिज्ञ होना ये किस तरीके का, मतलब घर में डिस्कशन भी हमेशा पॉलिटिक्स में होते थे?
नहीं, मेरी मदर का देखिए बड़ा ओरिएंटेशन फ़र्क था। वो एक वाइस चांसलर की बेटी थी, पहले प्रोफेसर की, फिर वाइस चांसलर की, और 1944 की वो पोस्ट ग्रेजुएट थी और ब्रिटिश स्कूल की पढ़ी हुई थी, तो उनका ओरिएंटेशन बहुत फ़र्क था।
हम्म हम्म हम्म
मेरे पिताजी नंगे पैर स्कूल जाने वाले उत्तराखंड में, तीन किलोमीटर अपने बुगानी से खिरसू पैदल जाना, फिर किसी तरह से पौड़ी आना, और पहली बार बिजली ग्यारह साल की उम्र में देखना कि बिजली क्या होती है।
हम्म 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 जी।
बड़ा इंटरेस्टिंग बताते थे वो कि बता इंटरेस्ट बताते थे कि मैं अपने बड़ी बीसी खंडूरी साहब है ना, भुवन चंद्र खंडूरी, मेरी सगी बुआ के बेटे हैं।
हाँ जी, हाँ जी, भुवन चंद्र खंडूरी।
तो मेरी बुआ जो थी उनका शादी एक बड़े अच्छे टिम्बर, बहुत अच्छी फैमिली में हुआ था, टिम्बर मर्चेंट से वो लोग।
अच्छा, हाँ,
तो उनके घर पे पापा पढ़ने देहरादून आए। कहते जब हम हमको दीदी ले गई कमरे, बोले ये बत्ती है तुम जानते हो कैसे जलेगी? बोला हाँ मुझे आता है। He would never say no. कहते जब चली गई तो मैंने दरवाज़ा बंद किया, मैंने कहा होता क्या है ये, उसको हिला रहे हैं चल ही नहीं रहा है। फिर कहते ट्रायल एरर में हिल गया तो बत्ती आ गई। कहते मैं बीस बार खोल बंद खोल बंद करता रहा। तो एक उस बैकग्राउंड का और एक इस बैकग्राउंड का, लेकिन दोनों का national spirit was very high. मैं आपको खुद कहती हूँ, मेरी माँ इतनी बड़ी गांधीयन थी कि वैसे उनके अंदर स्ट्रीक सुभाष चंद्र बोस का भी था, थोड़ी रिबेलियस टाइप भी थी कभी कभी।
हम्म। अच्छा।
पिताजी तो पूरे गांधी नेहरू थे, लेकिन माँ मेरी बड़ी रिबेलियस नेचर की भी थी। अच्छा, दोनों मिले भी यूनिवर्सिटी में, वो कार्यकारिणी सदस्य थी हमारे विश्वविद्यालय के स्टूडेंट्स यूनियन के, पिताजी अध्यक्ष थे बयालीस के आंदोलन में।
यस।
दोनों एक साथ पैदल चलते थे, दोनों एक साथ गोलियों का सामना करते थे। तो they were more like friends and companions. मेरे पिता ने कभी माँ को आ, महिला के रूप में नहीं, एक साथी के रूप में उनको देखा। हमारे घर में मैं आठ साल की थी तब भी पिताजी मुझसे राय करते थे कि ये पॉलिटिकल सिचुएशन है, बोलो मुझे क्या करना चाहिए, what is moralistic, मुझसे पूछते थे। मुझे आज हंसती हूँ, मैं स्कूल जा रही हूँ, मेरे पिताजी मुझको बुला के देखो भाई गुप्ता जी ने रिज़ाइन कर दिया और मैं तो कमलापति जी के साथ हूँ। गुप्ता जी कह रहे हैं आओ मेरी आप मिनिस्टर बन जाओ, मैं क्या करूँ? तो I am telling नहीं नहीं आप मत जाइएगा। देखिए वैल्यू सिस्टम तब डिफरेंट था, तब crossing the bar was very, बहुत ही बुरा मानते थे। मैंने कहा नहीं नहीं मत जाइएगा, मैं अपने फ्रेंड्स को क्या चेहरा दिखाऊंगी कि आपने कमलापति जी को छोड़ दिया, सॉरी संपूर्णानंद जी को छोड़ दिया, संपूर्णानंद जी।
नहीं, पर उस समय कमलापति और संपूर्णानंद का जोट एक ही था।
तो एक से एक साथ, पर मुख्यमंत्री संपूर्णानंद जी थे।
जी। जी।
तो इस तरह की घटनाएं मैं आपको बताती हूँ। और he told me very clearly कि you have to stand your own own feet. I am the only daughter, उनकी अकेली बेटी, दो बेटे, पर उनका ये कहना था कि हर लड़की को अपने पैर पे खड़ा होना चाहिए। तो मुझे उन्होंने बचपन से ही ग्रूम कर दिया था, नाना के तरह बनो, नाना के तरह बनो। मेरे नाना वर्ल्ड रिनाउंड हिस्टोरियन थे, डॉक्टर राम प्रसाद त्रिपाठी, वर्ल्ड रिनाउंड।
जी। जी।
तो बड़ा अच्छा हम लोगों को कॉम्बिनेशन मिला। मेरी माँ सारा दिन तो क्षेत्र में रहती, बारह साल जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष थी वो, निर्वाचित, तभी अपॉइंटमेंट नहीं होते थे। नेहरू जी, शास्त्री जी, इंदिरा जी, हाँ वीपी सिंह को विश्वनाथ बोलती थी उनको, उनको सदस्य मेरी माँ ने बनाया था।
वीपी सिंह की पर्ची उन्हीं ने काटी थी। जी।
और उनको टिकट भी पहला लड़के इंदिरा जी से इकहत्तर का, हाँ वो देना चाहते थे ये अपने सेक्रेटरी को जो उनका था दुबे जी को, दुबे दुबे को देना था, जगपत दुबे को।
इकहत्तर का फूलपुर से। हम्म। जो हाँ जगपत दुबे को।
पर मम्मी ने, पापा ने कहा नहीं ये आदमी यंग है, इसको दीजिए। तो बहुत स्टोरीज हैं, लेकिन मदर मेरी बहुत अच्छा।
पर वीपी सिंह अपनी
मेरी मदर पहली, मेरी माँ जो थी वो पहली इलाहाबाद की निर्वाचित, यूपी की पहली निर्वाचित महिला जिला परिषद अध्यक्ष भी है यूपी की, first woman to be elected as a president of जिला पंचायत, जिला परिषद बोलते थे तब।
अच्छा, आप अभी बातचीत के क्रम में विश्वनाथ प्रताप सिंह का जिक्र आया, वो जब अपनी आत्मकथा लिखते हैं मंजिल से ज़्यादा सफ़र, तो वो अपनी शुरुआती राजनीतिक सफलताओं का श्रेय दिनेश सिंह को देते हैं, बहुगुणा जी का वो जिक्र नहीं करते हैं। जब मैं ये किताब पढ़ता हूँ तो इस किताब में वैचारिक रूप से HEMVATI NANDAN BAHUGUNA वर्सेस इंदिरा गांधी दिखता है एक बड़े दौर में, कि पहले भयानक गठजोड़ और फिर भयानक अदावत।
और जो दो कंटिन्यूअस रिफ्ट दिखते हैं, एक है HEMVATI NANDAN BAHUGUNA वर्सेस चंद्रभानु गुप्त और दूसरा HEMVATI NANDAN BAHUGUNA वर्सेस विश्वनाथ प्रताप सिंह। जब सारा विपक्ष ये सोच रहा था कि राजा मांडा के नाम पर भीड़ जुट रही है या इनके नाम पे जनादेश मिल सकता है, तब HEMVATI NANDAN BAHUGUNA कह रहे थे कि ये बौना आदमी है, इसके भरोसे रहोगे तो।
देखिए, अब मैं आपको बताऊं, इसका, इसका मूल मूल आपको बताऊं क्या है।
जी जी
देखिए, उनका व्यक्ति से लड़ाई नहीं थी, उनको उस व्यक्ति के पीछे उसके क्या आदर्श हैं, उसके क्या उसके क्या फोकसेस हैं, उससे लड़ाई थी।
हम्म
जैसे आपने चंद्रभानु गुप्ता जी का नाम लिया, चंद्रगुप्ता राइटिस्ट पार्टी के अंदर, हर पार्टी के अंदर कुछ सेंट्रलिस्ट, कुछ राइटिस्ट, कुछ लेफ्ट टू द राइट, कुछ राइट टू द लेफ्ट होते हैं।
जी हम्म
तो वो थोड़ा सा कैपिटलिस्टिक बेंट ऑफ माइंड के थे और मेरे पिता पूरी तरह से समाजवादी बेंट ऑफ माइंड थे।
हम्म
तो उनकी उनका जो संघर्ष था उनसे वो इसलिए था कि पूंजीपतियों का साथ देता है। आपने आगे देखा होगा बिरला का क्या बुरा हाल किया मेरे पिताजी ने।
के के बिड़ला।
हाँ, तो उनको गुप्ता जी से झगड़ा ये था कि ये ये पूंजीपतियों का साथ देते हैं और वो थे कर्मचारी नेता, श्रमिक नेता। तो वो that was a clash of ideology. देखिए, वो आइडियोलॉजी का क्लैश है। अब आ जाइए विश्वनाथ प्रताप सिंह जी पे। तो विश्वनाथ प्रताप सिंह जी जो थे, उन्होंने पिताजी ने उनको, मेरी माँ ने पार्टी ज्वाइन कराई, पिताजी ने लड़कर इंदिरा जी से जो पहला खटास इकहत्तर में, one of the reasons why Indira ji was angry with पापा, नाराज थी, उसका ये भी था कि इन्होंने विश्व जगपत दुबे की जगह विश्वनाथ प्रताप सिंह को टिकट दिलवाया। तब तो इंदिरा जी को मालूम नहीं था कि मेरी वेव चलने वाली है, पर जब इकहत्तर में वेव चल गई तो उनको लगा देखो इनके वजह से थोड़ी कुछ हुआ, बिकॉज पिताजी ने तीन साल सिक्सटी नाइन, सेवेंटी, सेवेंटी वन, तीन साल बहुत काम किया था पार्टी में, जनरल सेक्रेटरी थे ये संगठन में, और घर ही में मतलब इसमें कार्यालय में उनका बिस्तर भी बिछा रहता था।
संगठन महासचिव थे।
तो वहाँ पर ये, उसके बाद उन्होंने अपनी ग्रुपिज्म शुरू कर दी कि कैसे इनको डिसलॉज करें UP से जब उस सीएम हुए।
हम्म
इंदिरा जी का कान भरने वालों में एक राजेंद्र कुमारी वाजपेयी जी UP से, इलाहाबाद से, और एक, क्योंकि इलाहाबाद की एक विशेष परिस्थिति तो थी ही, भाई इंदिरा जी कुछ कहाँ भी जाएं पर थी तो इलाहाबाद की ना।
हम्म हम्म
तो वो और विश्वनाथ प्रताप सिंह जी रोज़ जाके शिकायत करें उनकी, रोज़ उनको कटघरे में खड़ा करवाएं। तो you know वहाँ पर भी इनको ही लगता था कि इस man is not a man of ideology. और जो आपने दिनेश सिंह जी का काम है उसमें कुछ कमेंट नहीं करना है, दिनेश सिंह जी बहुत अच्छे नेता थे, पर अब पता नहीं उन्होंने क्यों उनके उनके बारे में क्या था, मैं बहुत डीप स्टडी उनकी तो नहीं है, पर मैं इतना जानती हूँ कि मेरे पिताजी कहते थे कि इनको विजन नहीं है कंट्री को चलाने का।
अच्छा, वीपी सिंह को
जब जिस समय 86, 87, 88 में आपने देखा, 87 के पास, 87 के बाद वहाँ जब ये हो रहा था, तो now VP Singh ji is not there, बहुत अच्छे इंसान थे, लेकिन पॉलिटिकली मैं, मेरे पिताजी कहते थे कि इनकी स्टंटेड थिंकिंग है, बहुत ही कुंठित मानसिकता है, ये ये राष्ट्र को चलाने की कुव्वत इनमें नहीं है।
मर्जर का दबाव बन रहा था, लोक दल में विभाजन हो चुका था।
और उन्होंने आखिरी इंटरव्यू में अपने कहा था कि अगर इनको बागडोर मिल गई तो ये राष्ट्र को बर्बाद कर देंगे।
And I don't know उसके बाद जो हुआ आपको मालूम है, उनके एक साल का जो काल है, चाहे वो कश्मीर ले लीजिए, चाहे अब, अब वो रिजर्वेशन मूवमेंट ले लीजिए, काम करने का तरीका होता है।
जी।
मेरे पिता मुख्यमंत्री थे, दलितों के लिए, पिछड़ों के लिए जितना वो कर गए कोई नहीं कर सकता।
हम्म।
तभी तो जो उन्होंने क्या कहते हैं, जो ज़मीन का आवंटन किया पूरे गरीबों के बीच में, तो खुश होकर बड़े,
हम्म। एनडी तिवारी मंत्री थे उनके उस,
हाँ मंत्री थे, वो भी थे, तो उसको उससे खुश होकर विनोबा भावे ने कहा तुम तो मिट्टी नंदन हो, मिट्टी के बच्चे हो तुम।
विनोबा भावे ने कहा कि तुम तो मिट्टी नंदन हो, लेकिन हेमवती HEMVATI NANDAN BAHUGUNA जी ने मुख्यमंत्री रहते हुए संजय गांधी को नाराज़ किया, हुँ?
हाँ।
उनके कहने पे रायबरेली के डीएम तक का ट्रांसफ़र नहीं किया, यशपाल कपूर को स्टेट गेस्ट हाउस से निकाल के बाहर कर दिया, आठ राज्यसभा की सीटों पर कांग्रेस के कैंडिडेट थे, नवे कैंडिडेट के तौर पर उद्योगपति के के बिड़ला गए थे, इंदिरा जी और संजय जी का आशीर्वाद लेके <laughs> आपके पिताजी ने बतौर मुख्यमंत्री ये इंश्योर किया कि के के बिड़ला चुनाव हारे। तो कई लोगों ने ये कहा कि पॉलिटिकल सिचुएशन को रीड नहीं कर पाए HEMVATI NANDAN BAHUGUNA और प्रधानमंत्री से भिड़ गए, जबकि उनकी सारी ताकत तो वहीं से थी।
नहीं देखिए बात गलत है। पिताजी बचपन से बागी थे। आपने जो प्रसंग पढ़े होंगे कि जब कमिश्नर आ रहा सामने से घोड़े पे चढ़कर, तो एक पटवारी का लड़का घोड़े से उतरने से मना कर देता है।
हम्म। जी। हाँ।
आपने ये भी पढ़ा होगा कि पिता कहता रहा कि तुम फ्रीडम मूवमेंट में मत एंटर करो पूरी तरह से, सहानुभूति रखो, लेकिन तुम आईएएस आईसीएस बनो। लेकिन उन्होंने जिद करके, मेरे नाना दादाजी बहुत गुस्सा हो गए थे पिताजी से जब वो प्रयागराज पढ़ने आए, इसलिए भेजा गया था कि यहाँ से आईसीएस बनेंगे, बड़े अधिकारी बनेंगे, और कुर्ता पैजामा पहन लिया उन्होंने, नेतागिरी करने लगे, तो फ्रीडम मूवमेंट में चले गए।
हम्म। नेतागिरी करने लगे।
तो पिता की सातवीं संतान थे, बड़ी मानताओं के संतान थे, छह बहनों के बाद पैदा हुए थे, लेकिन उन्होंने वहाँ भी बगावत करी। फिर जब ब्याह होने लगा तो सबने कहा कि पहाड़ वाले नहीं चाहते थे कि यहाँ शादी हो, मतलब परिवार वाले, उन्होंने वहाँ भी बगावत करके अपने मन से शादी करी।
क्यों इतने परिवार वाले क्यों नहीं चाहते थे?
तब एक बात ये बताइए, आप एक बात ये बताइए मुझे, भाई वो था ना कि पहाड़ का कल्चर अलग है, देश का कल्चर है, देसी में पहाड़ी में उस समय तो बहुत, अब तो खैर कोई अंतर नहीं है।
जी।
तो family was not very happy कि इतनी पढ़ी लिखी जमीन मॉडर्न मन, उनको तो मॉडर्न तो बेचारी क्या थी, लेकिन but she was extremely beautiful.
मॉडर्न।
मतलब मेरी माँ का तो पर्सनालिटी कोई देखता था तो अक्सर लोग भ्रमित होते थे कि इंदिरा गांधी जी आ रही हैं, she was बिल्कुल नहीं की तरह लगती थी। तो मैं आपसे वही कह रही थी कि देखिए पिताजी ने कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, कुर्सी के लिए कभी नहीं हुआ।
हम्म।
देखिए आप खुद सोचिए, जब इमरजेंसी लगी किसी की हिम्मत नहीं होती थी बोलने की, पार्टी के अंदर, बाहर तो लोग लड़े, निन्यानवे हज़ार लोग जेल गए, लेकिन मेरे पिताजी, मैं चश्मदीद गवाह हूँ, मैं बैठी थी, पापा ने फ़ोन मिलाया इंदिरा जी को, रैक्स होता था उन दिनों, सीधे रैक्स लाइन होती थी, उस पर उन्होंने फ़ोन मिलाया, सिटिंग बाई साइड, तो उन्होंने कहा इंदिरा जी आपने क्या किया?
जी, रैक्स लाइन होती थी।
You are riding a tiger, what when you dismount? These were his words. You have ridden a tiger, what when you dismount? And he really had tears in his eyes.
And he was chief minister at that point of time of UP.
And he was the chief minister of UP. UP. फिर उन्होंने कहा इस, फिर जयप्रकाश नारायण चले। उसी दिन तो उन्होंने टोटल रेवोल्यूशन का आह्वान किया, संपूर्ण क्रांति।
जी, संपूर्ण क्रांति का नारा।
जब ले आए तो जब सब जगह वो उनको कोई रोक रहा था कुछ, जब आए तो पापा ने दरवाजे खोल दिए। उन्होंने कहा
तो यही कहा गया कि वो बार बार इंदिरा सरकार को चिढ़ा रहे थे, जेपी को राजकीय अतिथि का दर्जा देना, इंदिरा के भेजे कैंडिडेट को हरवाना।
अच्छा अच्छा देखिए वो डेमोक्रेटिक थे, लोकतांत्रिक विचारधारा, उनका हर एक को अपनी बात कहने का अधिकार है और वो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी है, इतने बड़े उनका उनका कद है, उनको हम क्यों रोकेंगे?
हम्म जयप्रकाश नारायण।
वो करें, सभा करें, बोलें, जाएं, हम अपनी बात करेंगे, वो अपनी बात करेंगे। तो वही तो बस फासिस्ट एटीट्यूड्स के खिलाफ थे वो, फासिसी और केंद्रीय पूरा कंट्रोल कर लेना, नियंत्रित करके घर परिवार को चलाना, नियंत्रित करके सरकार को चलाना या नियंत्रित करके अपनी सत्ता को बैठाना, इसके वो विरुद्ध थे। वो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी में बहुत विश्वास करते।
पर यही बात तो उनके लिए कही जाती है कि जब मैंने और भी रेफरेंसेस चेक किए उस टाइम की राइटिंग, कि HEMVATI NANDAN BAHUGUNA का जो एक सडन राइज होता है प्रोविंशियल स्टेट पॉलिटिक्स से नेशनल पॉलिटिक्स में, वो तब होता है जब 69 में वो कांग्रेस का विभाजन होता है वीवी गिरी और नीलम संजीव रेड्डी के चुनाव के ऊपर। नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर की वो बात है, बेंगलुरु अधिवेशन के बाद की। और उसके बाद वो केंद्रीय राजनीति में आते हैं, इलाहाबाद कनेक्शन, पुराना ताल्लुक गांधी नेहरू परिवार से भरोसा, और फिर वो संगठन में महत्वपूर्ण पोजीशन और 71 की लड़ाई, वो सब। अब उसके बाद उनकी नाराजगी शुरू होती है कि साहब हमको कैबिनेट मंत्री क्यों नहीं बनाया, और आलोचक ये कहते हैं कि भाई आप तो केंद्र में पहली दफा मंत्री बन रहे थे, तो राज्य मंत्री में भी क्या बुराई थी, और संचार का ठीक ठाक पोर्टफोलियो था।
नहीं, आलोचकों की बात ठीक है, आलोचक भी अपनी बात कह सकते हैं, लेकिन उनहत्तर का आप जरा परिदृश्य देखिए।
जी। हम्म।
इंदिरा जी भी इस्टेब्लिश नहीं हो पा रही थी, जो ओल्ड गार्ड था उनके पीछे पड़ा हुआ था।
हम्म। बिल्कुल।
उन्होंने तय किया निजलिंगप्पा ने वीवी गिरी को सपोर्ट करेंगे।
हम्म।
बिना यूपी के आप जीत नहीं सकते थे।
हम्म।
यूपी में चंद्रभान गुप्ता जी और कमलापति त्रिपाठी एक हो गए, एक मुख्यमंत्री था और एक प्रदेश का अध्यक्ष था, और विप इशू हो गया कि वोट देना है तो पार्टी कैंडिडेट निजलिंगप्पा का देना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो कह रही थी कि आत्मा की आवाज़ पर वोट दो।
अंतरात्मा की आवाज पे वोट डालें।
अच्छा, अब मिसेस गांधी ने मेरे पिताजी को फ़ोन किया कि बहुगुणा जी कुछ करिए, और मेरे पिता का पैर टूटा हुआ था, इलेक्शन हारे थे 400 वोट से, 69 का, और टूटा पैर लेकर क्रचेस पे वो दौड़ते रहे।
हम्म। जी, 69 का 425 वोट से। जी।
उन्होंने तीन दो दिन पहले कमलापति जी को कन्विंस करके ये बयान दिलवाया कि अच्छा भाई अंतरात्मा पर वोट दो। और सारा बहुगुणा जी के हाथ में तो पूरा यूपी बहुत मंचे हुए और बहुत ही मेहनती नेता थे वो, एक एक आदमी को जानते थे। यूपी से जिताया वीवी गिरी को, मालूम है आपको, आप उठा के देख लीजिए, अगर यूपी हार गए होते वीवी गिरी इतिहास बदल जाता।
इकलौता मौका जब इस देश में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए दूसरी वरीयता के मतों की भी गिनती हुई,
और आप आज भी आप खोल के दिया, गिरी साहब ने बाद में कहा, जब उनको थोड़ा सा डाउनग्रेड करने लगे पार्टी में, तो वी वी गिरी जी ने मेरे पिता को कहा कि if you had not been there I would not have been here, if I would not have been here where would she have been.
हम्म।
These were his words to my father. अब आप सोच सकते हैं, अगर तुम नहीं होते तो मैं यहाँ नहीं होता, मैं नहीं होता तो वो कहाँ होती।
हम्म।
तो उनका देखिए उस समय दोनों को, बहुगुणा जी को कहा गया था कि आप विधान परिषद में आ जाइए, हम आपको मंत्री बना लेंगे, सिक्स नाइन में हारने के बाद। उन्होंने कहा मैं बैकडोर एंट्री नहीं लूँगा, पाँच साल बाद ही चुनाव लड़ूंगा।
चंद्रभानु गुप्त ने भी ऑफर दिया दिया। हम्म।
मिसेस गांधी को उनकी ज़रूरत थी, उनको बुलाया, वो थे गांधीयन, वो थे नेहरूआइट, मिसेस गांधी के वो के बहुत क्लोज रहे थे, उनके फुल टाइम उनके साथ सपोर्ट में उतर गए। दो ढाई तीन साल खूब उन्होंने मेहनत करी। उनके बाद उनको बनाया गया मिनिस्टर, उन्होंने कभी क्रिब नहीं किया। वो उन्होंने मंत्रालय चलाए, भाई कह दिया मैं देश का पहला डाकिया हूँ।
हाँ, ये तो बड़ा चर्चित बयान था उनका।
भाई अब बाद में ही लोग बोलने लगे मैं सेवक हूँ, कोई कह कह कुछ बोलता है, शुरू वहाँ ही से हुआ। पहला आदमी था जिसने कहा मैं तो देश का पहला डाकिया हूँ।
लोग नहीं बोलने लगे, आपकी मौजूदा पार्टी के सबसे बड़े नेता नरेंद्र मोदी बोलते हैं कि मैं लोक सेवक हूँ, प्रधान सेवक।
हाँ, वो तो बहुत बड़े नेता, वो भी नेता हैं, बहुत बड़े नेता हैं। तो उन्होंने ये बात शुरू करी एंड बाद में उन्होंने शक्ल बदल दी थी वहाँ पर उस विभाग की। कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री को कोई पूछता नहीं था।
हम्म।
तो ये उस से कि भाई जिस कुर्सी में बैठो वो कुर्सी बोलनी चाहिए, आदमी से कुर्सी थोड़ी बोलती।
हम्म। और वो अधिकारियों को बोलना कि भाई आप तीस साल के लिए हो, मैं पांच साल के लिए मंत्री हूँ, मुझे थोड़ा तेजी से काम करना है।
आपको तो इतना समय मेरे पास तो पाँच ही साल है।
हाँ।
और फिर जब उनको भेजा गया ना इस मुख्यमंत्री बनाकर, तो वो भी उनको समाप्त करने के लिए भेजा गया, क्योंकि वहाँ आपको तो पता ही है कि रिवोल्ट हो, पहली बार हुआ और अंतिम, पहला और आखिरी सशस्त्र विद्रोह, एक दर्जन ज़्यादा लोग मरे थे उसमें।
हाँ। पीएसी सशस्त्र विद्रोह
अब आर्म्ड फाइट हो रही थी पीएसी में और पुलिस में, आर्मी को बुलाना पड़ गया था।
सेवेंटी थ्री की बात है ये।
हाँ, सेवेंटी थी, कमलापति जी को हटाया गया।
हाँ, कमलापति का।
यहाँ लोगों ने समझाया बहुगुणा को भेज दीजिए। तो मेरे पिताजी ने आए के घर में हम लोगों से कहा, I was twenty three twenty four years old at that time, बोले मुझे भेज रहे but I take the challenge, या तो निपट ही जाएंगे या फिर कुछ कर निकलेंगे। तो चैलेंज देखिए, वो जो युवा बच्चे में एक चैलेंज ग्रास्प करने का, फेस करने का जो मादा था वो उनके अंदर था। And he was charismatic leader थे।
आप इस तरह से कह रही हैं, मैं पहले दर्शकों को बता दूं, सत्तर के दशक का ये बड़ा कुख्यात विद्रोह है। किसी भी डेमोक्रेसी के लिए ये सबसे ज़्यादा खतरनाक चीज़ होती है जब उनके सशस्त्र बल हथियार उठा लें राज्य के खिलाफ।
पीएसी के जवान लगातार समान वेतनमान और भत्तों के लिए अलग अलग जगहों पर प्रदर्शन कर रहे थे। उन्होंने अपनी एक परिषद बना ली थी। इस परिषद के बैनर तले जब ये प्रदर्शन उग्र होने लगे, कैसे उग्र कि प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का कांग्रेस दौरा होना है, आईजीपीएससी एड्रेस कर रहा है क्योंकि कई कंपनीज आई हुई, कई बटालियन आई हुई हैं, और वहीं पर जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगने लगे। उसके बाद आगरा में भी ऐसा ही हुआ और धीमे धीमे ये विद्रोह बढ़ता गया। अफसरों की के परिवार को, पत्नियों को बंधक बनाया गया, सेना को भेजकर हथियार उनके छीने गए, सेना के साथ फायरिंग हुई, एक में तो कमांडेंट और मेजर को गोलियों से भून दिया गया।
कमांडेंट मार दिया, मार दिया गया।
कई राज्यों में ये हुआ और लखनऊ तक में लोगों को लग रहा था कि ये जो राज्यपाल की सुरक्षा में पीएससी के जवान तैनात हैं या विधानमंडल की सुरक्षा में तैनात हैं, कोई बड़ी अनहोनी ना हो जाए। तो ये बहुत बड़ा घटनाक्रम था जिसने कमलापति त्रिपाठी की कुर्सी ली। पर लोग ये कहते हैं कि बहुगुणा जी को कुर्सी इसलिए मिली क्योंकि वो कमलापति जी के पक्के चेले थे। पहले उन्होंने संपूर्णानंद को पकड़ के रखा चंद्रभानु गुप्त के मुकाबले और फिर कमलापति त्रिपाठी के साथ रहे, और जो 69 में कमलापति को कन्विंस किया वो भी इसी के दम पे किया कि देखो चंद्रभानु गुप्ता के एंटी खड़े होने का और आगे बढ़ने का यही मौका है, क्योंकि जब तक चंद्रभानु गुप्त एक्टिव रहे तब तक कमलापति त्रिपाठी प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर खूब मुश्किलें खड़ी करते रहे सरकार के लिए, पर सीएम के दावेदार नहीं हो पाए।
देखिए, पॉलिटिक्स कोई साधुओं का खेल तो है नहीं।
हम्म।
पॉलिटिक्स में कोई साधु भी आता है तो फिर पॉलिटिक्स तो करता ही है। देखिए, डिप्लोमेसी है, कूटनीति है, अन्य हर सिचुएशन के साथ आदमी काम करता है।
हम्म।
पर मैं ये समझती हूँ, और हर एक का एम्बिशन होता है। अगर राजनीति में आप ये कहें कि हम बिना किसी एम्बिशन के आए हैं, महत्वाकांक्षा के आए, तो आप झूठ बोलेंगे।
हम्म।
ये हो सकता है कि एक स्तर पर आकर आप संतुष्ट हो जाएं, लेकिन बिना महत्वाकांक्षा के आप में वो ड्राइव नहीं आती जो होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
चाहे हमको राष्ट्र निर्माण करना है, हमको व्यवस्था बदलनी है, हमको स्वयं को आगे बढ़ना है, जो भी आपका संकल्प हो वो होता है।
हम्म।
तो पिताजी का भी संकल्प था कि भाई मैं ऐसा कुछ करूं कि मेरा मुझे पोस्टेरिटी याद करे कि मैंने राष्ट्र के लिए कुछ किया। हाँ, तो आपने ठीक कहा। <clears throat> वो संपूर्णानंद और इनके ग्रुप में थे। फिर मैं कहती हूँ क्यों, वो इसलिए थे क्योंकि गुप्ता जी का जो ग्रुप था वो थोड़ा राइट, वो थोड़ा कैपिटलिस्टिक व्यू व्यू पॉइंट का था। वो थे बनारसी दास जी थे, वो एक सोच के लोग थे, और इधर के जो लोग थे वो उनकी सोच थोड़ी अलग थी, तो उनकी सोच मिलती थी उनके साथ है। ये बात भी सच है कि कमलापति जी से जब पूछा गया कि आप अपने सक्सेसर के रूप में किसको देखते हैं, उन्होंने कहा बहुगुणा को, क्योंकि भाई जिसने बीस साल उनके साथ काम किया वो उनको जानते थे, उनकी काबिलियत को समझते थे। पिता ने हमेशा उनको बाबूजी बोल, बापू बोल, बाबू बोला।
जब मेरी शादी भी इमरजेंसी में, मेरी शादी इमरजेंसी में हुई थी छिहत्तर में, एक नेता कांग्रेस का नहीं आया, सिर्फ कमलापति त्रिपाठी आए
हम्म।
थे। जबकि इंदिरा जी की तरफ से ये था कि लोग डर रहे थे कि जाएंगे तो हम लोग पार्टी से निकालना देंगे,
ना आपके पिताजी को जेल में डाला और ना ही मुक्त रहने दिया।
तो इसलिए देखिए जो वो भेजे गए, लेकिन हकीकत कहाँ थी, खेल यहाँ हुआ था दिल्ली में, मैं नाम नहीं लूँगी नेताओं का, जो पिताजी से चिढ़ते थे।
है?
देखिए जब कोई आदमी,
आप नाम नहीं लेंगी, मैं ले देता हूं। आप किसका किसका जिक्र करना चाहती हैं? बीपी मौर्य का जिक्र करना चाहती हैं,
दीक्षित जी थे, चंद्रजीत यादव,
चंद्रपाल यादव का जिक्र करना चाहती हैं, चंद्रजीत यादव का, उमाशंकर दीक्षित, शीला दीक्षित के ससुर, उनका जिक्र करना चाहती हैं। आप जो कश्मीरी कॉकस है उसका जिक्र करना चाहती हैं। खुल के बात करिए Lallantop में।
हाँ है, बिल्कुल है। इन लोगों ने सब समझाया इंदिरा जी को कि बहुत एम्बिशियस है, इसको भेज दीजिए, यही या तो हैंडल कर लेगा और नहीं करेगा तो उन लोगों ने सोचा कि ये समझा यही कर सकता है हैंडल, यही कर सकता है हैंडल।
जी।
तो बैकग्राउंड में था कि इसको ख़त्म करो, लेकिन पिताजी गए and he took the challenge. और आप खुद सोचिए छः महीने के अंदर मेजॉरिटी लेकर पार्टी को आ गए।
यस,
देखिए स्पष्ट बहुमत लेना उस पर एक उन परिस्थितियों में, और फिर उसके बाद सोशलिस्ट पार्टी, रिपब्लिकन पार्टी के नेता एक के बाद एक के बाद एक से बहुगुणा जी के कांग्रेस में जुड़ते चले गए।
212, एक कम थी बस। हम्म हम्म।
इतना बड़ा उनका फिर प्रोफाइल बन गया था, वो प्रोफाइल ही उनके लिए गड़बड़ा गड़बड़ हो गई। वो तो कांग्रेस को मजबूत कर रहे थे, स्टेट को मजबूत कर रहे थे, पर लोगों को लगा कि वो खुद को मजबूत करके प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं।
अच्छा ये बताइए, ये जो HEMVATI NANDAN BAHUGUNA के साथ मौलाना का ठप्पा लगा है, इस पर क्या कहेंगी? क्योंकि कांग्रेस का एक बड़ा धड़ा था जो कहता था कि साहब इनको अल्पसंख्यक ज्यादा नजर आते हैं, और जब वो चुनाव हारे, वारा से हारे थे 69 का चुनाव विधानसभा का, तब भी यही कहा गया कि देखिए सारे मुस्लिम बूथ पर आ रहे हैं, ये तो बड़ी मुस्लिम परस्ती करते हैं।
हाँ, सारे मुस्लिम बूथ हार गए थे।
हाँ,
तो इसी से आप उनका कैरेक्टर देखिए ना, हार गए चुनाव, पैर टूट गया, चोट आ गई, पूरी हड्डियां बदन की टूटी थी, अस्पताल में पड़े थे, क्या आप चार सौ वोट से हार गए। और हाहाकार मच गया कि बहुगुणा हार सकता है, ये तो कभी किसी ने सोचा ही नहीं था, हम लोगों ने भी नहीं सोचा था।
नहीं उनके विरोधी सोचते थे, इसीलिए कभी करछना लड़ने भेजते थे, कभी कहीं और लड़ने भेजते थे।
आ, तो मैं आपको बताऊं क्या हुआ कि मैं बैठी थी बगल में उनके, तो मैंने उनसे कहा कि आ, पापा आप बहुत मुसलमान मुसलमान करते हैं और देखिए सब मुसलमान ने आपको हरा दिया।
जी।
तो मेरा हाथ पकड़ के मुझे हॉस्पिटल बेड पे बिठा लिया। बोले मैं तो तुमको बड़ा अक्लमंद समझता था, यही तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग है बेटा, कुछ मुझ में ही कमी रह गई है कि उनको मुझ पे विश्वास नहीं हो रहा है, मैं और काम करूंगा, I try to win over there.
उस इलेक्शन में एक मुस्लिम फ्रंट भी लड़ा था ना इलेक्शन।
नहीं, वो उस, उस समय वो आपके मुस्लिम मजलिस का उदय हुआ था, तो मुस्लिम मजलिस के ही वजह से हम लोग हारे, क्योंकि नई जब पार्टी आती तो जैसे ए I am M है, शोर और मचाते हैं, तो उनका एक साथ उन्होंने खड़ा कर दिया एक बैकवर्ड।
हाँ, मजलिस वाला। हाँ जी, हाँ जी।
जिस सीट से पिताजी लड़ते थे उसमें ब्राह्मण वोट नहीं थी ज़्यादा, उसमें बैकवर्ड एंड मुस्लिम एंड दलित, तीन वोट्स हैं।
हम्म। वारा
अब वो तो पहले भी दलित सीट थी, रिजर्व थी, अभी भी अभी भी अनुसूचित अनुसूचित नहीं, उनको तो वो नहीं, वो तो सामान्य रूप से he was the leader of the poor, वो तो गरीब के नेता माने ही जाते थे।
तो बहुगुणा जी को लगा कि अनुसूचित जाति और मुस्लिमों का तो उनको मिलेगा ही जम के वोट।
अब मालूम है जब मायावती जी ने पहली अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करी जब चीफ चीफ मिनिस्टर हुई, आप रिकॉर्ड निकालिएगा, उन्होंने कहा था, I was बल्कि बस सरप्राइज थे हम, क्योंकि उस समय ब्राह्मणों की बहुत अगेंस्ट थी।
हम्म। आप तब मेयर हो गई थी? नहीं, उसके कुछ महीने बाद बनी थी।
नहीं, उसके पहले, उसके बाद उन्होंने अपनी पहली पहली प्रेस में कहा कि अगर UP में कभी किसी ने कुछ भी किया है दलित के लिए तो बहुगुणा नहीं किया, उनके अलावा किसी ने कुछ नहीं किया। तो इतना बड़ा कॉम्प्लीमेंट इस समय जब आप पूरा आपकी पूरा फ्रंट आपने सवर्णों के खिलाफ खोल रखा था, तो मैं आपसे जो कहती हूँ, आपने कहा कि टैग कैसे मिला, और टैग इस तरह मिला कि पहली बार उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में जो वैकेंसीज हैं उनमें अकलियत का भी रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। पहली बार वाइस चांसलर उत्तर प्रदेश में वीसी किसी यूनिवर्सिटी का मुस्लिम मुस्लिम बहुगुणा जी ने बनाया।
बरेली के जी।
पहला चीफ सेक्रेटरी UP में बहुगुणा जी ने मुस्लिम बनाया, और एक भी दंगा उनके कार्यकाल में नहीं हुआ, और उन्होंने कोई अपीजमेंट किसी का नहीं किया, सबको ओपन फील्ड दिया। लखनऊ में दंगे होते थे शिया सुन्नी के, उन्होंने उठाकर सबको बंद कर दिया और लगा दिए दो मंत्री कि इनसे बात करो जब तक आपस में समझौता नहीं कर लेंगे कि कैसे मुहर्रम का जुलूस चलेगा क्या होगा, तब तक इनको छोड़ना नहीं है।
हम्म। हम्म।
और फिर खुद बैठे उनके साथ, और उनके पूरे कार्यकाल में जुलूस आराम से निकलते थे, एक एक किसी आवाज़, कोई दंगे का प्रश्न ही नहीं था, not a single.
हम्म।
चौबीस अट्ठाईस महीने वो रहे मुख्यमंत्री दो टर्म्स में, कभी कोई दंगा नहीं हुआ।
हम्म।
तो उनका ये था। और दलितों के लिए किसी भी कोई भी थाना, जितने थाना थे, पहले तो उन्होंने कहा सारी वैकेंसीज बाईस प्रतिशत दलितों की भरी है। फिर जो उन्होंने क्या कहते हैं डीएम, हाँ पहले होते ही नहीं थे, तो उन्होंने सबके लिए किया।
जिलों में डीएमएसपी तैनात किए चौदह परसेंट के रेशियो के हिसाब से दस डीएम दस एसपी दलित समाज से आने वाले।
और सुन लीजिए, उनको लोग पंडित जी भी तो कहते थे, पंडित आता तो पंडित बहुगुणा कहता था हिंदू, मुसलमान आता था तो उनको मौलाना बोलता था। तो this was winning the confidence of the entire community. देखिए बहुत बहुत बड़ी बात है ये, हम नहीं कर पाएंगे इसको। लेकिन उनके, अच्छा उनका ये स्पष्ट था कि उन्होंने कभी रिलीजन को पॉलिटिक्स के साथ मिक्स नहीं किया। बहुत बड़े सनातन धर्मी थे, बहुत बड़े।
हाँ, वो तो अपनी विरासत में भी वही कहते हैं ना, वसीयत में कि शास्त्रीय विधि से मेरा अंतिम संस्कार हो।
नहीं, शुरू से ही जनेऊ शरीर से एक दिन भी नहीं उतरा। मौन मौन मौनी अमावस का व्रत कभी छोड़ा नहीं। जिस दिन इंदिरा जी ने इलेक्शन भी डिक्लेयर किया उस दिन मौनी अमावस का दिन था।
हम्म।
मौन रखना जाके, तो बहुत, और रोज पूजा करना, लेकिन उसको कभी उन्होंने पब्लिसिटी नहीं की उसकी।
और जब <laughs> ऑपरेशन के लिए जा रहे थे तब बोले कि देखो भाई, तीन दिन वाला नहीं, पूरा सनातनी प्रक्रिया होनी चाहिए कायदे से। तो मैं समझती हूँ कि उनका जो, और इतनी उनको पूरा ग्रंथ रटे हुए थे अपने धार्मिक, क्या श्लोक बोलते थे, और उतनी अच्छी उर्दू बोलते थे, अच्छा उतनी अच्छी अंग्रेजी बोलते थे, भाई मल्टीलिंगुअल थे, बहुत अच्छा था उनका।
हम्म। देखिए जी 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 जी।
ईस्टर्न UP में जाते थे तो वहाँ की बोल लेते थे, वेस्टर्न में आते थे कि
हम्म। आप उनके बोलने का जिक्र कर रही हैं, मुझे उनके भाषण का वो मज़ेदार अंक याद आ रहा है कि जो अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा हो रही थी, तो अगर आप मेरे दर्शकों को वो बता सकें, जो वो कहते हैं कि
जी। <laughs> जी जी जी। ऐसा हुआ जब पिताजी जीत कर आए तो उसके तुरंत बाद जब दूसरा गढ़वाल का फेमस चुनाव जीत कर आए
जी हाँ जी हाँ जी, उस चुनाव पे आएंगे, विस्तार से बात करेंगे, बहुत हिस्टोरिकल है।
तो उस जब वो हुआ तो उसके बाद जब वो आए तो सारा विपक्ष ने कहा कि अब जो हम नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव कर रहे हैं वो आप मूव करिए।
हम्म।
विपक्ष चुनता है अपना, तो खड़े हुए बोलने के लिए।
अगस्त उन्नीस सौ बयासी की बात है।
तो उन्होंने कहा this this government doesn't represent anyone, ये सरकार किसी का प्रतिनिधित्व नहीं करती। तो शोर मचने लगा कांग्रेस रैंक से, भाई मेजोरिटी में थे। अच्छा अच्छा भाई ठीक है ठीक है, हाँ हम I take back my words, मैं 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 अपनी गलती मानता हूँ, अच्छा तो मैं अब मैं वापस लेता हूँ, सब कुछ खुश हो गए। तो वो धकेल दिया।
तो कांग्रेस वाले बोले कि इसको बैकफुट पे धकेल दिया।
तो मैंने कहा हाँ आ ये रिप्रेजेंट करते हैं भ्रष्टाचार को, ये रिप्रेजेंट करते हैं। फिर सारा बोलना शुरू किया, कुशासन को, भ्रष्टाचार को, फिर उन्होंने अपना बोलना शुरू किया एक तरह से। बट वो हिस्टोरिक स्पीच है, काफ़ी पेजेस में है, हमने तो थोड़ा सा एक्सेप्ट लिया है।
हाँ जी हाँ।
ओरेटर तो अच्छे थे ही, देखिए दिल को छूने वाली ओरेशन थी उनकी, बहुत अच्छा बोलते थे।
अच्छा ये बताइए, पिताजी तो आपसे बचपन से सलाह करते थे, शायद वो आपकी पॉलिटिकल ट्रेनिंग भी साथ साथ किए जा रहे थे बिना कहे। चालीस मिनट के लगभग मुलाकात चली उनकी और इंदिरा गांधी की। अक्टूबर 1975 में उनका इस्तीफा होता है मुख्यमंत्री के पद से। इंदिरा जी कहती हैं कि मुझे लोगों ने कहा था कि आप खुद से इस्तीफा नहीं देंगे। पिताजी ने वापस आके बताया होगा ना, क्या बातचीत हुई?
हम्म, बहुत इंटरेस्टिंग था, बहुत इंटरेस्टिंग था। उन्होंने ये कहा कि यही तो बात है। उन्होंने कहा वो अब लोग आते हैं मेरे कंधे पे सर रख के, वो राजेंद्र जी आती रोती हैं। तो उन्होंने कहा हाँ, तो उन्होंने कहा कि भाई ठीक है वो तो महिला है, आप कंधे पे सर रख के रो सकती है, मैं किसका पल्ला पकड़ के रो।
राजेंद्र कुमारी वाजपेयी। हम्म।
और देखिए आप नहीं पहचान पाई, आपने जो कहा कि मैं नहीं, मैं तो इस्तीफा जेब में लिए हूँ, और मैं तो वो एकलव्य हूँ कि अगर आप अंगूठा मांग लेती तो मैं आपको अंगूठा दे देता, लेकिन आपने लोगों की बात सुनी, मुझे पद से कुछ नहीं। आप
संजय का कोई जिक्र किया इंदिरा जी ने मीटिंग में?
हाँ, उन्होंने संजय आपसे बहुत नाराज़ हैं, तो उनका ये कहना था कि देखिए संजय को मैं ग्रूम तो कर सकता हूँ, पर संजय को मैं एक एक स्टेट का मैं चीफ मिनिस्टर हूँ। ये हुआ था कि संजय जी पूरे हिंदुस्तान में घूम रहे थे, नाराज़गी का वो कारण है, वार्ता का कारण है, नाराज़गी का कारण है।
हम्म।
तो हुआ कि बहुगुणा जी संजय को UP में घुमाइए, तो मंतव्य ये था कि संजय जी को लेकर आप हेलीकॉप्टर से यहाँ वहाँ मीटिंग में सब जगह इंट्रोड्यूस हाँ कर रहे थे, आप भी करो।
जैसे बाकी राज्यों के मुख्यमंत्री कर रहे थे।
इन्होंने कहा मैं इतने बड़े स्टेट का चीफ मिनिस्टर, मैं किस हैसियत से इनको शैपरॉन करूं।
इनका, इनके साथ जाने का मेरा मेरा कोई भाई वो ना, मैं इनका सारी व्यवस्था करूँगा, सब कुछ कर दूंगा, लेकिन मैं इनके, इनका गाइड नहीं बन सकता, मतलब साथ नहीं चल सकता। वरना आज मैं जाऊँगा तो मेरी पे, मुझे मुझे कौन मेरा वजन लेगा इस प्रदेश में। गरिमा के विरुद्ध है कुर्सी, कुर्सी की गरिमा के विरुद्ध है। तो संजय जी ने कहा अब तो मैं कदम तभी रखूंगा UP में जब बहुगुणा नहीं रहेगा। ये उनका कहना था संजय जी का। तो पिताजी ने ये कहा, बड़े गुस्से में भी थे पता है, एक दिन बोलते एक एक मीटिंग में तो उन्होंने यहाँ तक कहा कि ना हुई यहाँ पटवारी की बेटियों में नेहरू का बेटा। <laughs> तो you know that kind of a dialogue, he was very बहुत फियरलेस थे। आए थे तो बताया उन्होंने कि मैं हमसे बात, लेकिन उन्होंने एक बात बहुत अच्छी कही। उन्होंने कहा इंदिरा जी मैं जेब में है मेरे इस्तीफा, पर मैं आपको दूंगा नहीं, मैं यहाँ से जाकर गवर्नर को दूंगा। मैंने आपको दे दिया तो लोग कहेंगे, आप पे आक्षेप करेंगे कि किस अथॉरिटी से मैंने आपको दिया। तो अथॉरिटी जिसको देना चाहिए वो गवर्नर, तो डेमोक्रेटिक जो जो हमारा लोकतांत्रिक ढर्रा है उससे मैं अलग कैसे हट जाऊँ, व्यवस्था से कैसे हट जाऊँ।
हम्म।
तो मैं ये रखा है मेरा इस्तीफा। वहाँ से गए सीधे एयरपोर्ट से गवर्नर के यहाँ गए, इस्तीफा दिया। मेरे भाई की गाड़ी मंगा ली थी उन्होंने, विजय बहुगुणा की, उसी गाड़ी में बैठ के घर चले गए।
विजय बहुगुणा की विधायक आवास,
विधायक आवास, दो कमरे का, you can't believe it.
पच्चीस बी दारुल शफा वाला ही था जो पहले मिला था, वो तो पहले बार मिला था।
नहीं नहीं, दारुल शफा नहीं था ये, मीराबाई मार्ग, मीराबाई मार्ग पे पहले, हाँ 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 हाँ, वहाँ पर कई बार रहे वो, तीन चार बार वहीं रहे।
अच्छा, दारुल शफा में तो पहली बार जब विधायक बने थे तब मिला था। हाँ।
पैंसठ तक तो पिताजी दारुल शफा ही रहे ना, घर नहीं था, पैंसठ तक दारुल शफा में ही रहे वो।
हाँ।
फिर
अच्छा, एक चीज बताइए, ये सबसे बड़ा विरोधाभास है HEMVATI NANDAN BAHUGUNA के राजनीतिक जीवन का। पचहत्तर में उनकी उसी कोटरी से अदावत होती है, संजय इंदिरा मुखालफत कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी में जाते हैं, वही संजय हैं वही इंदिरा हैं और वापस आते हैं सेवेंटी नाइन में, क्यों?
देखिए, जनता पार्टी बनी, जनता पार्टी टूटी, और वो टूटी डुअल मेंबरशिप पर, दोहरी सदस्यता की बात पर मुख्य रूप से टूटी थी।
हम्म।
तो दिल से तो कांग्रेसी थे ना पिताजी, वो तो जि, जिस समय हमने इसमें लिखा भी है, जिस समय उनके आखिरी जो डायलॉग्स हैं पिताजी के ऑपरेशन से पहले, तो वो तो हमेशा कहते थे कि भाई at heart I am a congressman, मैं तो दिल से कांग्रेसी हूँ। कांग्रेस कोई पार्टी नहीं, कांग्रेस एक विचारधारा थी जिसको वो पूरी तरह से कंफर्म करते थे, मानते थे, गांधी को, नेहरू को मानते थे। तो उनकी वो जो सोच थी कि भाई हमारे लोकतंत्र का मंतव्य क्या है, लोकतंत्र हमारा कैसा होना चाहिए, तो जब ये टूटा और इंदिरा जी खुद पूरी अपनी पूरे अपने वर्किंग कमेटी को लेकर गई, वो सब उस दिन वहाँ पर।
मेरे ख्याल से किसी की जयंती थी या क्या था, तो पुष्पांजलि करके और सीधे वहाँ से वो लोग हमारे घर आए थे।
हम्म। हम्म।
तो जब आए तो पिताजी ने कहा कि भाई देखिए हमारी कुछ इच्छाएं हैं जो हमारा जो हम सोचते हैं होना चाहिए। बोले क्या तुम्हें इकतीस पॉइंट प्रोग्राम है, उन्होंने बीस पॉइंट निकाला था कि भाई ये आप करने के लिए आप हमें वचन दीजिए कि इन बातों पे आप अमल करेंगी।
हम्म।
तो उन्होंने कहा हाँ मैं करूँगी, हमसे बड़ी गलती हो गई, अब आप वापस आ जाइए, आपका घर यही है। तो actually his love for Congress was always there. लेकिन लीडरशिप जो आज हालत है आप देखिए ना, आज लीडरशिप पूरी तरह से लीडरशिप पूरी तरह से बिखरी हुई है।
ये राजनीतिक भूल थी। हम्म।
नहीं, मुझे ऐसे लगता है कि देखिए कांग्रेस में सबसे बड़ा जो अपवाद चल रहा था वो संजय गांधी चल रहा था।
नहीं, ये बताइए ना मैम जी। हम्म।
मतलब इंदिरा जी संजय गांधी की ही निगाह से सब कुछ देखती थी, उसके बियॉन्ड कुछ देखती नहीं।
तो वो तो अस्सी में भी था जब मर्जर किया।
अब नहीं नहीं नहीं, एक बात सुन तो लीजिए।
जी जी।
अब ये हम जो हम जल्दबाजी की बात अब आपने जल्दबाजी का जब सवाल पूछा तो जब ये वापस गए तो हम लोग इस मतलब फैमिली में हम लोगों को लग रहा था कि गलत स्टेप हो गया।
हाँ।
वो अपना चले गए, गुस्से में गए, सोच कर गए, क्या करके गए, लेकिन वो जल्दबाजी का कदम था। वो जल्द वापस जाना जल्दबाजी का कदम था।
कांग्रेस में वापस जाना।
क्यों? क्योंकि देखिए छः महीने बाद, आठ महीने बाद संजय जी बहुत ही बुरी परिस्थितियों में इस दुनिया को छोड़ के चले गए।
हम्म।
अब अगर वो रहे होते कांग्रेस में तो कांग्रेस की शक्ल बदल सकते थे। जो कांग्रेस का कोर्स था ना, वो जिसको अवरुद्ध,
जैसे पीवी नरसिम्हा राव, प्रणब मुखर्जी, ये सब लोग बने रहे।
हाँ, तो वो कोर्स बदल सकते थे पिताजी, क्योंकि पीवी नरसिम्हा राव ने तो 91 में अपने भाषण में बोला, पिताजी की प्रतिमा का अनावरण करने गए पौड़ी, और नरसिम्हा राव ने भाषण में कहा कि मैं उनको शायद बड़े भाई बोलता था, मुझे पीवी बोलते थे, और अगर आज वो जिंदा होते, उन्होंने कहा कि was a man in hurry, not in hurry to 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 अपनी जगह बनाने के लिए नहीं, व्यवस्था को बदलने के लिए।
हम्म। जी। हम्म। To bring change, yes.
वो जल्दबाजी में थे और अधीर थे, और अगर आज वो होते तो शायद मेरी जगह पर वो होते। नरसिम्हा राव जी ने अपने भाषण में कहा। तो मेरा आपसे कहना ये था कि उनको सम्मान भी बहुत मिला, लोगों ने उनको बदनाम भी बहुत किया, लेकिन मैं जानती हूँ जब अस्सी में छोड़ा, आप खुद बताइए मुझे, जब अस्सी में इंदिरा जी को छोड़ा, सेवेंटी नाइन में आए, आठ महीने में छोड़ दिया ना।
हम्म। जी।
इंदिरा जी कितनी मेजोरिटी लेकर आई थी हाउस में?
हम्म।
लगभग दो तिहाई बहुमत से आई, या तीन चौथाई से।
हम्म। तीन सौ बावन के अल्ले पल्ले सीटें थी अगर मुझे ठीक याद आ रहा है।
हम्म, हाँ बिल्कुल ठीक है आपको, तो ती, तीन चौथाई, दो तिहाई, जो भी आप कर लीजिए।
अच्छा,
और तब इन्होंने रिजाइन कर दिया कांग्रेस। हमने कहा ये क्या किया आपने? तो कहते थे बहुगुणा उगते हुए सूरज से लड़ता है।
अलग ही स्वैग चल रहा था।
<laughs> अलग से बोले अगर मैं अवसरवादी होता तो मैं क्यों लड़ता इनसे, मैं तो सेक्रेटरी जनरल बना था।
हम्म।
ठीक है, आवाज़ नहीं थी पार्टी के अंदर, पर एक बाहर ताना बाना तो बना ही था ना कि भाई सेक्रेटरी जनरल है, पहली बार बनाया गया, कभी पद ही नहीं था।
देखिए, आप ये कह रही हैं, आलोचक कहते हैं आए इस लालच में थे कि जनता पार्टी का तो सूरज डूब रहा है, इंदिरा का सूरज बराबर उग रहा है, तो साथ चले जाएं। शर्त ये थी कि हमारे साथ जो विधायक और सांसद आएंगे उनको टिकट मिले, प्रतिनिधित्व मिले, वो नहीं मिला। और फिर जब 1980 में इंदिरा जी ने अपनी
हाँ, तो किसने छल किया? चलिए हम आपकी बात मानते हैं, पिताजी ने तो नहीं कहा था कि मैं आऊँगा तो मुझे ये बना दीजिएगा।
हाँ।
उन्होंने कहते देखिए तीस लोग ऐसे हैं जो मेरे साथ जूझते रहे लगातार।
हम्म।
तो जब विधानसभा का आप टिकट बांटेंगे, जो आदमी मध्य यहाँ का मुख्यमंत्री रहा हो, जिसने पूरे चार चार सौ पच्चीस टिकट बांटे थे, और इंदिरा जी ने कहा था मैं कुछ नहीं जानती, मुझे सिर्फ जीत के लाओ, किसी की बात नहीं सुनी गई थी।
हम्म। हम्म।
चार सौ पच्चीस सीटों पे पिताजी ने खुद टिकट तय किए, जिता कर लाए, चौहत्तर की बात।
ये चौहत्तर की बात है।
और फिर अगर वो अस्सी में आदमी ये कह रहा है कि तीस लोगों को टिकट दे दीजिएगा, was it a big calling?
हम्म।
और वो सब सिटिंग थे, ज्यादातर सब सिटिंग थे, पर आपने नहीं दिया, आपने क्यों हाँ कर आप ना करते? हाँ, प्रश्न ये है कि अगर उस समय पिताजी उन लोगों के बारे में ना सोचते या उनका साथ नहीं रोकते तो अवसरवादी है अपने साथ, तो दोहरी धार है।
मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि जब बहुगुणा जी ने वापस कांग्रेस में मर्जर किया तो क्या संजय गांधी से बात नहीं की? क्योंकि संजय गांधी से पहले भी अदावत थी, टिकट अस्सी में सारे संजय गांधी ने बांटे थे।
नहीं की, नहीं नहीं नहीं, हाँ तो नहीं की बात संजय से उनकी कोई कोई संजय गांधी से उनका कोई मतलब ठीक है, नमस्कार नमस्कार था, लेकिन सी संजय जी क्या सब लाइन लगाते थे। मेरे पिता बहुत स्वाभिमानी थे and I am proud of it. उन्होंने कभी किसी नेता के आगे लाइन नहीं लगाई।
हम्म। अच्छा, एक जो बड़ा राजनीतिक इल्जाम लगता है जी।
और फिर देख लीजिए, फिर जो आपने कहा जब वो रिजाइन करते हैं तो तब तो एंटी डिफेक्शन लॉ नहीं था ना, छोड़ दिया कांग्रेस, छोड़ के बैठ जाते विपक्षी के साथ।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिस आदमी ने उन्नीस सौ उनहत्तर में कहा कि मैं विधान परिषद में जाके मंत्री नहीं बनूंगा, जिसने कहा मैं जनता की ही अदालत से आऊंगा, जिसने अस्सी में आचार्य नरेंद्र देव की लीक को अपनाते हुए अपनी पार्टी के साथ साथ सीट को छोड़ दिया हो, वो आदमी अवसरवादी कैसे हो सकता?
जी। हम्म।
मुझे नहीं समझ में आता।
हम्म।
आप मुझे बताइए, अवसरवादी होते तो आजकल देखिए ना, हारते हैं कल फिर विधान परिषद, आपने तो देखा हार हार के भी पद लिए बैठे हैं लोग।
हम्म।
मेरे पिताजी ने कभी ऐसे नहीं किया, उन्होंने कहा ना जनता ने निकाला, अब जब जनता चुनेगी तभी आऊंगा। चौरासी में क्या हुआ? चौरासी में हार गए, सबने कहा, कितनों ने कहा स्टेट में, बहुगुणा जी आइए हम आपको राज्यसभा हम हमारे नॉमिनेट कर, हाँ, उन्होंने कहा no, why should I make a backdoor entry, this is not, ये इसको आप अवसरवादिता कह सकते थे।
एन टी रामाराव का प्रस्ताव था।
उन्होंने हमेशा अफसरों को छोड़ा, अपने लिए अवसर छोड़े, लेकिन राष्ट्र के लिए जो उनको सही लगा, मैं नहीं कहती हमेशा सही थे, पर जो सही लगा उन्होंने किया।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये बताइए, एक बहुगुणा जी के करियर का एक पीक आता है जब वो मुख्यमंत्री बनते हैं, दूसरा पीक आता है मोरारजी सरकार में मंत्री वाला। ये शिब्बन लाल सक्सेना वाला क्या प्रकरण है?
एंटी बहुगुणा बहुत लोग थे, वही फिर मैंने आपसे कहा जो थोड़ा सा जो पूंजीपतियों के गैंग में लोग रहते थे, शिबन लाल सक्सेना को पापा से कुछ चाहिए था, मैं नहीं जानती क्या, पर वो नहीं कर पाए उनके लिए जो वो चाहते थे, तो उन्होंने फ्रंट खोल दिया। चरण सिंह जी तब तक पिताजी को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते थे, तो उन्होंने, और वो होम मिनिस्टर थे, तो इन्होंने एक तो चिट्ठी लिख दी कि बहुगुणा तो केजीबी एजेंट है, और फिर उस पर हाउस में हो गया, कांग्रेस ने भी शुरू कर दिया। अब पिताजी ने उसे डट कर लड़ाई नहीं बल्कि झुकाया, ओपनली डिफेमेशन सूट से लेकर और ओपन डिस्कशन तक, और ब्लिट्स में बड़ा दिन चला।
हाँ, मैंने वो चिट्ठी पत्री देखी रूसी करंजिया और पिताजी के बीच।
आ,
आप ऐसे सोचिए कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद के दो मंत्री हैं, सीनियर मोस्ट मंत्री हैं, और उनमें से एक मंत्री दूसरे के लिए कहे कि ये रूस का एजेंट है कैबिनेट के अंदर। है ये इसलिए भी उन लोगों को कहना आसान रहता होगा क्योंकि आ, आपके पिताजी ने वो जो इंडो रशियन कल्चरल फेस्ट करवाया था, लखनऊ में करवाया था।
नहीं पिताजी, देखिए पिता के लेफ्ट में बहुत फ्रेंड्स थे, मैंने आपसे पहले ही कहा कि उनकी बहुत सोच जो थी वो सोशलिस्टिक थिंकिंग थी, कम्युनिस्ट नहीं थे वो।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब वो लेफ्ट टू सेंटर गए तो उनके वामपंथी दोस्त, कोई वामपंथी दल ऐसा नहीं था जो बहुगुणा जी का मित्र नहीं था।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
अच्छा, उन लोगों का एक बहुत बड़ा इंडो रशियन फ्रेंडशिप सोसाइटी का, कल्चरल सोसाइटी का प्रोग्राम UP में हुआ, और पिताजी ने उसको सपोर्ट दिया, और क्या बुरा किया, अच्छा किया।
जी।
अच्छा, रशिया तो हमारे स्ट्रेटेजिक पार्टनर तब भी थे, स्ट्रेटेजिक पार्टनर आज भी हैं।
बिल्कुल। हम्म।
हमारे नरेंद्र मोदी जी भी बहुत मानते हैं, इंदिरा जी भी जानती थी कि बिना इनके हमारा चल नहीं सकता।
हम्म, हम्म।
तो अगर आपके विरोध में खड़े होते, ही वॉज एंटी अमेरिका, देखिए एंटी अमेरिका था उनका स्टांस ऑल अलोंग।
हम्म।
तो वो जो थे, जितनी भी लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी थी, जो भी सोशलिस्ट आइडियोलॉजी थी, जो कि आप समझ लीजिए बात करती थी किसान की, बात करती थी मजदूर की, किसान बात करती थी श्रमिकों की, बात करती थी दलितों की, हैव नॉट्स की, है ना, हैव्स एंड हैव नॉट्स वाली जो किस्सा था, तो हैव्स के अगेंस्ट थे वो कि दस प्रतिशत क्यों रूल करें, नब्बे प्रतिशत क्यों नहीं देश की जनता रूल करेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उनका माइंडसेट वो था।
हम्म।
तो उस माइंडसेट में जो था वो ये सब विवाद होता रहता था।
हम्म।
शिब्बन लाल से आखिरकार शिब्बन लाल की कोई सुन नहीं रहा था, तो फिर उन्होंने ब्लिट्स उन दिनों आप जानते हैं घर घर आता था, उन्होंने करांजिया से लिखवा दिया, मेरे पापा ने सू कर दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर करांजिया आए, उन्होंने पिताजी का then he apologised, पब्लिक अपॉलोजी करी उन्होंने कि हमने बहुत बड़ी गलती करी, हमसे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
और फिर पूरा पापा का आर्टिकल निकाला, फिर लिख कर दिया चरण सिंह ने कि मुझे गुमराह किया गया था, मैंने लेटर इसमें डाला है, वो पत्र भी दिया जो चरण सिंह ने लिखा।
जी जी जी। बिल्कुल।
और चरण सिंह जी तो अंतिम दिनों में कहते थे अगर इस मेरी पार्टी को कोई चला सकता है तो बहुगुणा चला सकता है, किसान को कोई समझता है तो बहुगुणा समझता है, गरीब को कोई।
हम्म। चरण सिंह ये कहते थे कि चरण सिंह का बेटा तो ये नहीं कहता था, चौधरी अजीत सिंह, इसीलिए लोकदल आ, लोकदल अजीत और लोकदल बा, लोकदल बहुगुणा बन गई और मुलायम सिंह लोकदल बा के साथ चले गए।
हाँ, जबकि मुलायम सिंह, अजीत सिंह जी ने मुलायम सिंह जी को निकाल दिया था पार्टी से।
नेता प्रतिपक्ष के पद से भी हटवा दिया था और पार्टी से भी,
हाँ, तो तो पिताजी ने अपने वीटो लगाकर उनको वापस बनाया रखा था। और ये कहा था एक मीटिंग में कि हाथ उठाकर कि ये भारत का अगला लाल बहादुर शास्त्री होगा, हाथ उठा, हाँ मुलायम सिंह को।
मुलायम सिंह यादव के लिए।
तो मुलायम सिंह जी पे अभी भी मुलायम सिंह जी कहते हैं कि मेरा जो ओरिएंटेशन है पॉलिटिकल बहुगुणा जी का दिया हुआ है। तो जो आप कह रहे थे देखिए पॉलिटिकल अप्स एंड डाउन्स बहुत होते रहे हैं लगातार, लेकिन ये बात मान लीजिए कि अंत अंत में उन्नीस सौ चौरासी से नवासी चरण सिंह जी टोटली बहुगुणा जी को अपनी लीडरशिप, अपना विरासत दे के जाना चाहते थे।
हम्म।
और उनकी विरासत वो परिवार को नहीं मानते थे, जैसे मेरे पिताजी नहीं मानते थे, वो विरासत मानते थे उसको जो राष्ट्र के इथॉस को समझता हो, जो समस्याओं को जानता हो, जो कुछ करने की कुवत रखता हो।
हम्म।
बड़ा इंटरेस्टिंग लेटर है उनका।
अच्छा, एक चीज बताइए, 84 ऑनवर्ड्स वो चरण सिंह के साथ आ जाते हैं। चरण सिंह जब प्रधानमंत्री थे तो वो चरण सिंह सरकार में वित्त मंत्री थे, तो जब वो जा रहे थे कांग्रेस में तब चरण सिंह ने नहीं रोका उनको?
नहीं, वो तो गिरी गई थी गवर्नमेंट ना, चरण सिंह की गवर्नमेंट तो वेरी मच।
हाँ, नहीं, गिरने के बाद फिर चरण सिंह अपनी पार्टी के जनता दल सेकुलर के, जनता पार्टी सेकुलर के बैनर तले तो गए थे ना चुनाव में,
नहीं, मैंने आपसे कहा ना कि कांग्रेस के प्रति पिताजी का जो लगाव था, सोचिए जो आदमी 16 साल की उम्र में कांग्रेस के हमेशा कहते थे कि हमें आनंद भवन और स्वराज भवन के गेट पर बैठ के मैंने राजनीति सीखी है, तो एक ममता और एक कह लीजिए एक वीकनेस, कमजोरी कांग्रेस के प्रति थी।
जो 19 मई 1980 को हमेशा के लिए खत्म हो गई।
तो उन हाँ, उनको ये लगता था कि इंदिरा जी अब सुधर गई, अब, अब इतना उनको हुआ, जेल भी जाना पड़ा, अब इतना प्लीड कर रहे हैं, इंदिरा जी खुद घर आके प्लीड करें, बहुत बड़ी बात। यही नहीं, एक जगह पर तो कि कभी तेरह चौदह मीटिंग्स हो चुकी थी इसके पहले भी, हाँ, नहीं किसी तीसरी जगह पर।
आवास पे, अलग अलग जगहों। हम्म।
तो उनको ये लगा कि अब लगता है कांग्रेस से अच्छी पार्टी है, तो एवरीथिंग will be alright. पर फिर वही जब सात के पात पात के साथ होने लगे तो
थोड़ा दर्शकों को उस महाचर्चित गढ़वाल बाई इलेक्शन के बारे में बताइए, जो एक साल तक प्रोसेस चला, रिगिंग के इल्जाम।
मैं हाँ मतलब गजब ही हो गया वो। उन्नीस सौ इक्यासी मई से बयासी बयासी एट्टी टू बयासी के मई तक तीन बार रुका चुनाव। और काउंटरमांड भारतवर्ष के इतिहास में पहला चुनाव है जो काउंटरमांड हुआ। और आप सोच लीजिए सत्रह सौ ट्रांसफर्स किए गए थे सिर्फ एक पार्लियामेंट्री सीट को साधने के लिए।
किसी भी दिन बासठ से कम मंत्री, एवरेज निकाला था सबने, बासठ से कम मंत्री एक दिन नहीं होते थे।
हम्म। हम्म।
बीस हजार से ज़्यादा सेंट्रल फोर्सेस को वहाँ पर तैनात किया गया था। और मैडम इंदिरा गांधी ने चौंतीस पब्लिक मीटिंग बोली थी, थर्टी फोर पब्लिक मीटिंग, एक लोग।
हम्म। एक लोकसभा, एक बाई इलेक्शन और प्रधानमंत्री की चौंतीस रैलियां।
और हरियाणा और हिमाचल, यूपी पुलिस को नहीं लगाया जाए ज़्यादा गया, क्योंकि यूपी पुलिस पिताजी को बहुत मानती थी।
हम्म। हम्म।
पिताजी ने यूपी पुलिस के हालात को सुधारने के लिए, उनके जो है क्या पेंशन के लिए, उनके उनके क्या बोलते हैं उनके जो वे बहुत सारा कुछ किया, हाँ सब डिस्पैरिटीज़ को ख़त्म किया।
वेतनमान और केंद्रीय के साथ वो बिल्कुल जो डिस्पैरिटीज थी खत्म करना।
तो यहाँ की पुलिस उनको बहुत मानती थी, उनके पेंशन्स का बहुत काम किया, सामूहिक पेंशन वगैरह। तो यानी हरियाणा से हिमाचल से पुलिस ज़्यादा मंगाई गई।
हम्म।
अच्छा, वो लोग जब आए तो पूरे रिएक्शन हो गया, you know तभी नारा निकला था, गढ़वाल का चंदन हेमवती नंदन।
हम्म।
वहाँ के युवाओं ने, वहाँ की महिलाओं ने, वहाँ के आम आदमियों ने ये नारा दिया। उन्होंने क्या किया, गढ़वाल की प्राइड को बहुगुणा के साथ जोड़ दिया कि भाई बाहर के लोग आकर हमको दबाने की कोशिश करेंगे, हमारी बूथों को लूटने का काम करेंगे।
हम्म।
अरे फिर तो पूछो मत, औरतों ने बिच्छू घास की झाड़ू बना बना के जो पिटाई करी पुलिस वालों के जो आए थे, मतलब कितने तो दर्जनों तो अस्पताल पहुंचे, बस झाड़ू बना के मारना शुरू किया बिच्छू घास से उन्होंने।
अच्छा।
हमारे कई वर्कर गायब भी हो गए, आज तक आधे दिन ज़्यादा वर्कर कहाँ गए, फेंक दिए गए खड्ड में, क्या हुआ पता नहीं चला। लेकिन मेरे बड़े भाई विजय बहुगुणा जो बाद में चीफ मिनिस्टर हुए, लॉयर थे, तो वो पापा, तो वो मेरे पिताजी के वो चीफ इलेक्शन एजेंट थे, अब पौड़ी में बैठे हुए थे।
जी, वकील, जज।
तो जब शुरू हुआ क्रम, तो इन्होंने पहले तो शिकायत लिखनी शुरू किया इलेक्शन कमीशन को, लिखना शुरू किया कि भाई यहाँ पर गड़बड़ हो रहा है, वहाँ पर गड़बड़ हो रहा है, तब तो टप्पे लगते हैं, यहाँ पुलिस कैप्चर कराई वहाँ। फिर उसको लगा कि इसको रोक तो पाएंगे नहीं, तो उन्होंने अपने सारे वर्कर्स को फ़ोन किया जो मेन मेन लीडर्स थे, अब आप कुछ मत करिए, कोई लड़ाई मत लड़िए, आप सिर्फ जाइए बूथ पर और बूथ पे जो इलेक्शन ऑफिसर है उससे आप कहिए तो अपनी डायरी में जो तुमने देखा वो लिख दो, तुम कुछ मत करिए, आप सिर्फ उसकी डायरी में एंट्री करवाइए जो उसने देखा।
हम्म। हम्म।
एंट्री होती चली गई, पचासों एंट्रीज हो गई।
हम्म।
उसी के बेसिस पर विजय भाई ने आके यहाँ पिटिशन किया और शकधर थे, काउंटरमांड काउंटरमांड हुआ election. It was such a big defeat. उसी का तो बदला लेने के लिए फिर पापा को हराने के लिए अमिताभ बच्चन उतारे गए।
हम्म।
आप,
क्या हुआ चौरासी? बड़ा दिल तो टूटा होगा। बहुगुणा जी ने पूरा जीवन इलाहाबाद में गुजारा और उसी इलाहाबाद ने उनको खारिज कर दिया।
मैं आपको बता, हाँ मैं बताती हूँ, मैं नहीं कहूँगी इलाहाबाद ने खारिज किया, वो माहौल ने खारिज किया। देखिए, एक तो मिसेस गांधी का असैसिनेशन, उनकी हत्या हुई थी, पूरे देश में उसका असर था। फिर दूसरा, अमिताभ बच्चन बहुत ही लोकप्रिय नायक थे और उन्हीं दिनों कुली पिक्चर में उनको चोट वोट लगी थी और पूरे देश की साइकी पे वो छाए हुए थे।
हाँ, उसके बाद की बात है। हम्म।
तो फिर उनका परिवार भी इलाहाबाद से ही था, हरवंश राय बच्चन वगैरह सब वहीं से थे।
जी जी।
तो पिताजी को गढ़वाल उत्तराखंड वाले कह रहे थे कि आप यहीं से लड़िए, पर चौरासी में उनका ऑपरेशन हुआ था हार्ट का और छः महीने बाद चुनाव हुआ, तो उन्होंने कहा मैं पहाड़ की राजनीति में घूम नहीं पाऊंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और सब इलाहाबाद वाले बढ़ गए, आइए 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 आइए, आ गए। फिर इन लोगों को लगा कि इनको कोई हरा तो पाएगा नहीं। तो that was the first time जब उत्तर भारत में किसी एक कलाकार को, एक एक्टर को उतारा गया। एनटीआर का फोन आया मेरे पिताजी के पास कि बहुगुणा जी I know, बहुगुणा जी मैं जानता हूँ कि एक्टर्स का कितना असर है।
हम्म। जहाज भेज रहा हूँ,
अरे नहीं, इलाहाबाद में कुछ नहीं होगा, इलाहाबाद बुद्धिजीवियों का नगर है, इलाहाबाद ऐसा है, he had immense confidence. फिर अंततोगत्वा क्या हुआ, यही हुआ कि उन्होंने अपनी टोपी उतार दी हारने के बाद।
फिर नहीं पहने।
एंड टोपी इसलिए उतारी, उन्होंने कहा you know not because क्या मैं नेतागिरी नहीं करूंगा, इसे my era of politics is over.
हम्म।
These were his words in English. मेरे क्या काल का की राजनीति समाप्त हुई,
और कांग्रेस ने भी जो पूरी प्लानिंग की कि पहले केपी तिवारी से हैं
उसको खड़ा कर दिया और फिर इनको चित्रकूट उतार के लास्ट मिनट एक घंटे पहले।
और बिल्कुल एन मौके पे
पर एनटीआर ने पापा को कहा आप आ जाइए, इसमें हेलीकॉप्टर भेज रहा हूँ, आप सिर्फ नामांकन करके चिकमगलूर से चले जाइए, मैं आपको, आप लौट के भी मत आइए।
चिकमंगलूर से ही इंदिरा जी जीत के आई थी।
तो पिताजी ने कहा ना, मैं क्यों दो सीट लड़ूंगा। You know he was a very principled man. आप कोई कुछ उनके बारे में बोले, गलतियां हो सकता हुई हो, उनका मूल्यांकन सही गलत में गुस्सैल थे ठीक है, अधीर थे ठीक है, लेकिन उन्होंने कभी भी अपने सेल्फ रिस्पेक्ट से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, कभी भी अपनी सेकुलर वैल्यूज से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया।
हम्म।
आप एक पढ़िएगा इसमें बयान, जब उन्होंने सीएफडी को कह रहे थे वो जगजीवन बाबू से कि आप इसको मर्ज मत करिए, लेकिन जगजीवन बाबू ने यूनिलैटरल डिसीजन ले लिया कि हम इसको जनता पार्टी में मर्ज कर देंगे।
हम्म।
तो उन्होंने लौट के जो अपने वर्कर्स के बीच में भाषण दिया, उन्होंने कहा हमने पार्टी का नाम बदला है, लेकिन हमने अपना अपनी सोच नहीं बदली है।
हमने तेवर नहीं बदले।
हम नहीं, सोच नहीं बदली है, हम समाजवादी सोच के लोग हैं, हम सेकुलर सोच के लोग हैं। सब उन्होंने फिर लोगों को बोला। सो वेर एवर ही वॉज, आप कभी उनको अपनी आइडियोलॉजी से हटकर काम करते हुए नहीं पाएंगे।
हम्म। मुझे दो मैंने स्टेटमेंट अलग से मार्क कर रखे हैं। एक जो वो बोलते हैं इंदिरा गांधी की असली नीति और चाल यही है, खरगोश से कहेंगी दौड़ो और कुत्ते से कहेंगी कि शिकार करो।
<laughs> राइट। और वो जो पौधा डाल लगाती है, रात को पौधा लगाती है, सुबह हिलाती है कि कहीं जड़ तो नहीं पकड़ ली।
हाँ हाँ। और दूसरा, हाँ, विश्वनाथ प्रताप सिंह कैसे प्रधानमंत्री होंगे, वे राजनीति में बौने हैं और अगर वे प्रधानमंत्री बन गए तो देश का विनाश हो जाएगा।
बहुत फेमस हुआ था उनका। हाँ, ये बोला उन्होंने, he is a pygmy.
जी।
English में बोले थे he is a pygmy.
Hmm.
English 45 minutes का इंटरव्यू था, जिस उन्होंने जिस दिन डेथ हुई उसी दिन ब्रॉडकास्ट हुआ।
He is a political pygmy. This were his words. मैं आपको एक छोटा सा पीस इसमें से जो बड़ा दिलचस्प है वो पढ़ के सुनाती हूँ।
जी जी जी।
बहुगुणा ने उस समय विनोद के स्वरों में एक पत्रकार से बातचीत के दौरान कहा था, जिस दिन मुझे नामांकन पत्र दाखिल करने जाना था उस दिन एक अपशंकुन ने, एक अपशगुन हो गया। पत्रकार ने पूछा, क्या हुआ? ठहाका लगाते हुए बहुगुणा बोले, हम कितने ही प्रगतिशील क्यों ना हो जाएं, पुरानी रूढ़ियां कभी-कभी पकड़ ही लेती हैं। जैसे किसी शुभ कार्य करने से पहले शगुन देखने की परंपरा है। उदाहरण के लिए यदि कोई तेल का नाम ले ले तो यह समझ लिया जाता है कि आगे कुछ कुछ गड़बड़ी होने वाली है। मेरे साथ कुछ ऐसा ही हुआ। नामांकन के दिन जैसे ही हम कार में बैठकर कुछ दूर चले कि ड्राइवर ने कहा, सर गाड़ी में तेल नहीं है। मन ही मन झुंझलाया, सोचा ये पेट्रोल कह देता तो क्या हो जाता। खैर जो भी है, तेल भरवाया, आगे चले। फिर कुछ गंभीर होते हुए वे बोले, इंदिरा जी ने मेरा विरोध कर मुझे इतना लंबा कर दिया है कि अब मुझे वे बौना दिखाई देने लगी है। अब तक किसी प्रधानमंत्री ने सत्ता और धन का इतना दुरुपयोग नहीं किया जितना इंदिरा गांधी ने मेरे चुनाव क्षेत्र में किया। मेरे चुनाव क्षेत्र में उन्होंने स्वयं चौंतीस स्थानों पर चुनावी सभाओं सभाएं की और केंद्र, उत्तर प्रदेश तथा अन्य प्रदेशों को मिलाकर लगभग बासठ मंत्रियों ने मेरे इलाके में दौरा किया। मतदान वाले दिन मतदान केंद्रों की देखरेख के लिए सैंतालीस मंत्री नियुक्त किए गए। हेलीकॉप्टर दिन भर पूरे क्षेत्र पर उड़ानें भरते रहे। अगर पुलिस की ताकत का इस प्रकार से नंगा उपयोग किया गया तो सामाजिक अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। यह स्थिति लोकतंत्र के लिए खतरनाक सिग्नल है। बात साफ है कि इंदिरा गांधी यह बात अच्छी तरह समझती हैं कि मैं उनके बहुत अच्छी तरह मैं उन्हें बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, इसलिए यदि मैं सक्षम हो गया तो उनके हित में नहीं होगा। यही कारण है कि मेरा ऐसा विरोध कर रही हैं, ऐसे कि किसी प्रधानमंत्री स्तर के नेता ने शायद ही कभी किसी का किया हो। इसके पीछे कुछ ठोस तथ्य और भी हैं। यह सभी जानते हैं कि संप्र, कि संप्रदायवादी और कट्टरपंथ, मैं संप्रदायवादी और कट्टरपंथी नहीं हूँ। मुसलमानों और दलितों के साथ मेरा रक्त संबंधी जैसा है, वही जो मैं आपसे कह रही थी, रक्त संबंधी जैसा है, आ, रिश्ता है। फिर मैं मूल रूप से असली कांग्रेसी हूँ और जितने गुण किसी कांग्रेस में कांग्रेसी में हो सकते हैं वे सब मुझ में हैं। अब आप ही सोचिए कि वो मेरे मेरी निंदा करने के लिए सभा में खड़े होकर क्या कहें। जैसे अटल बिहारी वाजपेयी जी का नाम लेकर उनको कम्युनल कहती हैं, वैसे मुझे कुछ कह नहीं सकती।
इंदिरा गांधी की असली नीति और चाल यह है कि खरगोश से कहेंगी दौड़ो और कुत्ते से कहेंगी शिकार करो।
Thank you.
ये गढ़वाल चुनाव से संबंधित उनका प्रसंग है।
जी जी अच्छा, एक लास्ट सेगमेंट है रीता जी, जिसमें हम जो भी ऑथर आते हैं उनसे उनकी रिकमेंडेशन की पांच किताबें जो लोगों को ज़रूर पढ़नी चाहिए।
जी जी।
So five books you will recommend to our readers.
Well well, अब मैं तो ज़्यादा मैंने किताबें पढ़ी नहीं है सार्वजनिक से।
कोई भी हिस्ट्री की किसी भी चीज़ की पांच किताबें जो आपको लगता है कि ज़रूर पढ़नी चाहिए, जिनकी दिलचस्पी हो।
देखिए, मैं समझती हूँ कि हमें जीवनियाँ ज़रूर पढ़नी चाहिए।
हम्म।
अब चाहे अब मैं एग्जैक्टली नाम तो आप नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन ट्रेंड्स एंड अगर हमको समझना है हिस्ट्री का तो हमें ज़रूर से ज़रूर हमको पढ़नी चाहिए। जैसे मीकाफ सबको पढ़नी चाहिए, हिटलर सबको पढ़ना चाहिए, हमारे भारत का गांधी सबको पढ़ना चाहिए, चाहे कोई भी किसी की भी किताब उठाइए।
हाँ, हिटलर। हम्म।
मैं क्यों रिकमेंड करूं कि आप इस ऑथर को पढ़िए, उस ऑथर को ना पढ़िए, तो आपको उनको ज़रूर पढ़ना चाहिए। और वर्तमान में मोदी जी को भी पढ़ना चाहिए, because हमारी हिस्ट्री का रेलेवेंस आज मोदी जी से है।
हम्म। हम्म।
तो I think biographies are very important. और अगर आप और पीछे जाइए तो मैं तो ये कहती हूँ मिडीवल हिस्ट्री को भी पढ़ो।
हम्म।
बहुत सारे पैसे पैसे वैसे मैं तो अपने नाना की ही बुक बताती हूँ आपको, rise and fall of rise and fall of Mughal empire, अगर आप उसको एक बार पढ़ लें, और some aspects of Muslim administration, क्या गजब का Mughal Mughal empire, some aspects of Muslim administration, गजब।
कौन सी books professor if you can recommend? जी, Ramdatt Tripathi ji की rise and fall of Muslim Mughal empire and some aspects of ji.
एक एक लाइन पर उन एक एक लोगों ने थीसिस की हैं। देखिए, कोई भी काल कालखंड हमारे इसका इतिहास का पूर्णतया कृष्ण नहीं हो सकता।
हम्म।
हर काल में कुछ अच्छी बातें कुछ बुरी बातें होती, चाहे वो हमारा प्राचीन इतिहास हो चाहे मध्यकालीन इतिहास हो। ये जो एक तरीका ना मध्यकालीन इतिहास को पूरी तरह से नकार देना, तो मध्यकालीन इतिहास में भी तो दक्षिण भारत में हमारे विजयनगर हुआ, बहमनीज हुए, मुस्लिम मुस्लिम थे, विजयनगर थे, ये सब तरह के लोग थे, मुस्लिम भी थे, हिंदूज भी थे।
हम्म। आपके नाना जी की जो किताब है वो हिंदी में भी उपलब्ध है, rise and fall of Mughal empire?
हाँ है, है मेरे ख्याल से है, हिंदी हिंदी अनुवाद है उसका।
Ji, will check for it.
लेकिन मैं मैं कहना चाहती हूँ कि मेरा बहुत क्लियर थिंकिंग है, कोई भी कालखंड पूर्णतया अच्छा नहीं है, कोई भी कालखंड पूर्णतया बुरा नहीं है। तो we can't call the the Muslim period of Indian history as the dark age of Indian history. I will never call it.
Fiction में कोई रिकमेंडेशन?
फिक्शन में पढ़ती नहीं, मुझे फिक्शन समझ में कब कभी समझ में नहीं आता।
कभी नहीं पढ़ा उपन्यास, कहानी?
हम तो क्लासिक्स या तो पढ़े हैं, और वो भी क्योंकि मेरी माँ को शेक्सपियर का बहुत शौक था।
जी। हाँ।
वो असल में चौदह बारह साल की उम्र में ब्रिटिश स्कूल में चली गई, तो हम लोग का भी ओरिएंटेशन वही सब अंग्रेजी की तरफ ज़्यादा था।
हाँ। जी।
लेकिन हमने बहुत कम नॉवेल्स वॉवेल्स बहुत कम पढ़ी हैं हम तो हम तो ज़्यादातर अपने सब्जेक्ट के ही स्टडी में बहुत ज़्यादा रहे।
अच्छा। अच्छा, ये तो आ, किताब की बात हो गई, मैं सारी बातें विस्तार से नहीं कर रहा हूँ क्योंकि दर्शकों और पाठकों को भी अपने हिस्से की ज़रूरी मेहनत करनी चाहिए।
नहीं, उनका बाल्यकाल भी बड़ा रोचक है, जिसकी चर्चा मत करिएगा। उनका युवा काल भी बहुत रोचक है।
हाँ, इसीलिए मैंने बहुत सारी चीज़ें छोड़ दी हैं, कई तस्वीरें भी बहुत दुर्लभ हैं इसमें, है ना।
मैं आपसे कह हाँ, नहीं, और मैं समझती हूँ कि उनका जन्म से लेकर और मृत्यु तक बहुत ही रोचक और बहुत ही एंगेजिंग उनका इतिहास रहा है।
अच्छा, मुझे ये बताइए, पिताजी तो आपके खूब खतो किताबत करते थे, नेता rita bahuguna joshi किस तरह से डॉक्यूमेंट कर रही हैं अपनी पॉलिटिकल जर्नी को?
मैं तो अभी तक तो मैंने किया नहीं है, पर मैं वो सीरियसली सोच रही हूँ। मैं अपनी पॉलिटिकल जर्नी के साथ साथ अपने देश की, खासतौर से उत्तर प्रदेश की पॉलिटिकल जर्नी को भी पेन करना चाहती हूँ।
हम्म,
जैसे पिताजी का जो है ये जीवनी है, तो उसको मैंने पूरा ट्रेंड्स लेते हुए उन्नीस सौ नब्बे तक हम उसको लाए हैं, तो उन्नीस सौ नवासी तक।
नवासी जब उनका देहांत होता है।
तो अब उन्नीस सौ नब्बे से और दो हज़ार जब तक मैं जीती हूँ लास्ट डे तक, तो मैं उसमें अपनी दृष्टि से मैंने कैसे आ, समाज को बदलते देखा है, मैंने कैसे वैल्यू सिस्टम्स को बदलते देखा है, मैंने कैसे राजनीतिक धाराओं को बदलते देखा है, सोच को बदलते देखा है, ये इन सब चीज़ों को मैं बहुत ही पारदर्शी तरीके से लिखूंगी, बहुत ही पारदर्शी।
पिताजी का जो कांग्रेस में अनुभव रहा और आपका जो कांग्रेस में अनुभव रहा,
मेरा अनुभव अच्छा भी रहा, मैं झूठ नहीं बोलूँगी। मिसेस गांधी, सोनिया गांधी के साथ मैंने बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ किया। और सोनिया गांधी जी को मैं आज भी समझती हूँ कि बहुत ही अच्छी महिला भी हैं, संवेदनशील हैं और उनको सुनने का काफ़ी मादा है। कोई भी जाता था उसकी बात पूरी सुनना और फिर अपने व्यवहार से सबको जोड़ के रखना, एक बहुत बड़ी काबिलियत थी उनकी।
और राहुल गांधी,
दस साल। लेकिन जो, हाँ, राहुल जी मेवरिक पॉलिटिशियन है। उनका ये है कि कभी क्या क्या कहते हैं, कभी क्या पता नहीं उनका कान कहावत है, कभी माशा कभी तोला, भरोसा नहीं है उनका। तो एक्चुअली राहुल गांधी मेहनती तो हैं, लेकिन राहुल गांधी में विजन और कुछ डायरेक्शन नहीं है। लीडरशिप की जो क्वालिटीज आपको अट्रैक्ट करती हैं उसका बहुत बड़ा अभाव है इनमें।
was it difficult for you to leave Congress?
And it was a very difficult decision, extremely difficult decision. लेकिन जब मैंने देखा कि पूरी, देखिए, इन सोनिया जी की थिंकिंग आपको कोई कितना भी दौड़ाए, अगर आप सही हैं तो आपको प्रोटेक्ट करती थी। लेकिन जब वो बैक हो गई तो अगर राहुल जी की निगाह हटी तो सब आपको हाउंड करेंगे। तो मेरे तो ऐसे भी बहुत प्रतिद्वंदी थे UP की पॉलिटिक्स में, सब मेरे पीछे पड़ गए। अब वो सारी कहानी तो मैं खुद लिखूंगी, लेकिन मैं ये समझती हूँ I was, I did not quit, I was hounded out.
अगर अंग्रेजी कह सकते हैं, तो मुझे ज़बरदस्ती पार्टी से निकलने के लिए हालात बनाए गए।
आखिरी सवाल, Is it difficult for BJP MP Rita Bahuguna Joshi to participate in party meetings now, जब पिछले कीनली कंटेस्टेड विधानसभा चुनाव में rita bahuguna joshi के बेटे मयंक जोशी, जो आपकी इलाहाबाद लखनऊ कैंट की सीट से टिकट मांग रहे थे, आप उनकी पैरवी भी कर रही थी, वहाँ से उनको टिकट नहीं मिलता है, ब्रजेश पाठक को वहाँ भेजा जाता है और फिर वो आजमगढ़ की रैली में जाते हैं और अखिलेश यादव के साथ सपा में शामिल हो जाते हैं। तो बेटा सपा में है, माँ भाजपा में है। अब माँ को राजनीति करने में किस तरह की दिक्कत आ रही है?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं। देखिए, मेरा माइंड बहुत खुला हुआ है। वो बयालीस साल की आयु है उनकी, और एक लोकतंत्र में हर एक को अपना रास्ता चुनने का अधिकार है। हमारी पार्टी की नीति है कि वह परिवार के लोगों को ज़्यादा प्रमोट नहीं करेंगे, परिवारवाद के खिलाफ रहेंगे। और वो बारह साल से वो काम कर रहा है, उसको लगता है मेरा राइट बनता है। अब वो सही, देखिए, मैंने उनको रोकने की कोशिश की, मैंने उनके साथ विवाद वाद विवाद किया, लेकिन ultimately he is an individual, उसको अपना राइट है चूज़ करने का, और मैं इंडिविजुअल हूँ, मुझे राइट है रहने का। मैं समझती हूँ कि मोदी जी की जो विकास यात्रा है वो सही है। बहुत सारी चीज़ों से मैं सहमत नहीं हूँ पार्टी के।
जैसे?
नहीं, अब ये विवाद का विषय आज इंटरव्यू मुझ पर नहीं है, किसी दिन आप मिलिएगा तो आपसे खुल के बात करूंगी।
जी ठीक है,
रीता जोशी भी बहुगुणा जी की कुछ स्ट्रीक है ना, डरती वरती नहीं किसी से।
अच्छा जी।
लेकिन मुझे कहीं जगह ही मुझे लगता है कि मैं कंपल्शन में मैं भी काम नहीं करती, लेकिन मुझे लगता है कि विकास की यात्रा बिल्कुल सही चल रही है।
हम्म
और इस समय जबकि पूरे विश्व में हालात बिगड़े हुए हैं, ऐसे में हमारे लोकतंत्र को कमज़ोर नहीं होना है। मुश्क हमारी भारतीय जनता पार्टी इकलौती अब राष्ट्रीय पार्टी बची है, बाकी अब रीजनल पार्टीज का दौर चल रहा है।
हम्म
तब हमको बहुत सोचना पड़ेगा कि क्या हम ऐसे कंपार्टमेंट से बांट के कंट्री को बचा पाएंगे क्या। आप श्रीलंका, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल सबका हाल देख रहे हैं, Afghanistan, and we are living in that same geopolitical region. तो मैं ये समझती हूँ कि विकास की यात्रा सही है और मैं बिल्कुल सही जगह हूँ। और लेकिन जहाँ मेरा मनभेद होगा वहाँ मैं बोलूँगी, परंतु पार्टी फोरम में बोलूँगी, पार्टी के बाहर नहीं।
Do you miss teaching?
Well, initially I used to, I I miss the environment.
Hmm
वो देखिए जो सम्मान मिलता था पढ़ाने का, और ईश्वर की कृपा से मुझे बहुत अच्छा आ, सम्मान मिला पढ़ाने में। लोग मान कहते थे she is one of the best teachers in university. I was not, मैं सबसे विद्वान टीचर नहीं थी, पर मैं अच्छी टीचर्स में मानी जाती थी और बहुत सम्मान हमको लोगों ने क्यों दिया।
जी।
हम यूनिवर्सिटी पॉलिटिक्स में कभी नहीं फंसे, हमने कभी भी पिताजी किसी पार्टी रही हो, किसी को चुनाव लड़ा, हमने स्टूडेंट पॉलिटिक्स में नहीं फंसे और हम टीचर्स पॉलिटिक्स में भी नहीं फंसे। तो हम वेरी रिस्पेक्टेड टीचर। तो मिस तो करते हैं, क्योंकि वो जो और अपने खुशी होती कि जहाँ भी जाते हैं देश में कोई ना कोई स्टूडेंट मिल जाता है अच्छी जगह ना। मैडम जैसे वो मैम करता है उसकी आंख में जो चमक आती है, हम समझ जाते हैं कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का मेरा प्रोडक्ट है ये।
हाँ, कि मेरा इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट रहा है। चलिए, आज की Kitabwala में इतना ही।
तो
किताब HEMVATI NANDAN BAHUGUNA BHARTIYA JANCHETNA KE SAMVAHAK, इसे Vani Prakashan ने पब्लिश किया है। और, और एज अ Kitabwala, हाँ, अंग्रेजी अनुवाद भी है।
अंग्रेजी अनुवाद भी है, अंग्रेजी में।
अंग्रेजी अनुवाद जिन सज्जन ने किया है उनके बेटे हमारे मित्र हैं, तो उन्होंने हमको फोटो भेजी, बोले अरे ये देखो किया है, पढ़ना।
अच्छा अच्छा,
हमने कहा हमारे पास हिंदी आ गई, हम तो ओरिजिनल पढ़ेंगे।
अजय राय जी, अजय राय जी, मैंने उन्हें बताया था कि आप कर रहे हैं।
तो हिंदी और अंग्रेजी दोनों में ये किताब उपलब्ध है। जी जी जी। तो Kitabwala की ये बातचीत आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। किताबों का पढ़ने का पढ़ाने का ये सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। रीता जी, आपने इतना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए Lallantop.
धन्यवाद।